हाय एवरीवन, मैं हूं आपकी श्रद्धा दीदी एंड welcome to Apna College. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ट्री डेटा स्ट्रक्चर के बारे में। अब ट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है। इससे पहले हम स्टैक्स, क्यूज, लिंक लिस्ट बहुत कुछ पढ़ चुके हैं अपने java course के अंदर। ट्रीज इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इंटरव्यूज में बहुत सारे सवाल आते हैं, coding टेस्ट में बहुत सारे सवाल आते हैं। मैं अपनी बात करूं तो मेरे माइक्रोसॉफ्ट के जो पीपीओ राउंड में आखिरी क्वेश्चन मुझसे पूछा गया था वो ट्रीज का क्वेश्चन था। मेरी एक दोस्त है जिसने गूगल के काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ दिए, तो उससे काफ़ी सारे ट्रीज़ के क्वेश्चन गूगल इंटरव्यूज़ में पूछे गए। इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे कि ट्री होता क्या है, उसको बिल्ड कैसे करते हैं, उस पर ट्रैवल यानी ट्रवर्स कैसे करते हैं। साथ के साथ काफ़ी सारे सवाल करेंगे जो Microsoft, Google, Facebook, Directi, Goldman Sachs जैसी कंपनीज के एक्चुअल इंटरव्यूज़ में पूछे गए हैं। अब ट्रीज़ के अंदर हम स्पेसिफिकली कवर करेंगे binary trees को, क्योंकि binary trees की कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज़ होती हैं और उनके सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं। और binary trees के लिए हम जो सारी चीज़ें सीख रहे होंगे उनको हम जनरल ट्रीज़ के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो स्पेशल फोकस इस क्लास का रहेगा binary trees पर। बात करें कि ट्री होता क्या है, तो ट्री हमारा एक हायरार्कियल डेटा स्ट्रक्चर होता है। अभी तक हमने काफ़ी सारे डेटा स्ट्रक्चर पढ़े हैं। हमने पढ़ा है कि हमारा स्टैक क्या होता है या फिर हमारी क्यू क्या होती है। इसके अलावा हमने एरे, एरे लिस्ट और लिंक लिस्ट जैसे भी काफ़ी सारे डेटा स्ट्रक्चर्स पढ़े हैं। लेकिन ये सारे जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, ये हमारे लीनियर स्ट्रक्चर्स होते हैं, पर ट्री हमारा हायरार्कियल डेटा स्ट्रक्चर होता है। अगर हायरार्की का एग्जाम्पल ले रियल लाइफ में, तो हमें बचपन में एक छुटकू सा टास्क मिलता था, वो होता था कि फैमिली ट्री बनाएं एक चार्ट के ऊपर। हम क्या करते थे, ऊपर दादा दादी की फ़ोटो लगा देते थे, नीचे अपने चाचू की, ताऊ जी की और फिर अपने पापा मम्मी की फ़ोटो लगाते थे, उसके नीचे अपनी, अपने भाई बहन की और अपने कज़न्स की फ़ोटो हम लगाते थे। तो इस तरीके का जो स्ट्रक्चर होता है इसको हायरार्कियल स्ट्रक्चर कहते हैं। कॉलेजेस के अंदर भी ऊपर कौन आता है, हमारी डीन, प्रिंसिपल, डायरेक्टर्स आते हैं। उनके नीचे कौन आते हैं, हमारे एचओडीज आते हैं। मैकेनिकल डिपार्टमेंट का एचओडी, कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट का एचओडी, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट का एचओडी, बायोटेक डिपार्टमेंट के एचओडीज। उनके नीचे हमारे टीचर्स आते हैं, टीचर्स के नीचे काफ़ी सारे बच्चे आते हैं। तो इस तरीके से अगर स्कूल चाहे कि भाई मुझे तो अपना एडमिन सिस्टम बनाना है जिसमें मैं ये सारा जो हायरार्की है उसको कंप्यूटर के अंदर, कोड के अंदर फीड कर सकूं, तो मैं कौन सा डेटा स्ट्रक्चर यूज़ करूंगा उस डेटा को स्टोर करने के लिए, ट्री डेटा स्ट्रक्चर। तो इस तरीके से हायरार्की की जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको हम ट्रीज के अंदर स्टोर करते हैं। अब जब भी हम ट्री की बात करते हैं, एक रियल लाइफ ट्री को अगर हम इमेजिन करें तो उसमें कुछ कुछ जड़ें होती हैं जिसको हम रूट कह देते हैं, कुछ कुछ टहनियाँ होती हैं जिसको हम ब्रांच कह देते हैं, और उसमें आखिर में कुछ पत्ते होते हैं जिसके बाद कुछ नहीं होता तो उसको हम लीफ कह देते हैं। जब हम कोड में एक ट्री को विजुअलाइज करते हैं वो ऐसा ही दिखता है, बस एक छोटा सा डिफरेंस होता है। असली ट्री की रूट जड़ें नीचे होती हैं, कोड वाले ट्री की जड़ें ऊपर होती हैं। असली ट्री के लीफ ऊपर होते हैं, कोड वाले ट्री के लीफ नीचे होते हैं। तो जब हम कोड में एक ट्री को विजुअलाइज करेंगे तो उसकी ऊपर एक रूट होगी।
रूट के अंदर कुछ डेटा स्टोर होगा, इसको हम कहते हैं हमारी रूट नोड। तो हमने लिंक लिस्ट में पढ़ा ही है नोड क्या होती है, जिसके अंदर डेटा स्टोर होता है। तो ट्री के अंदर भी नोड्स होती हैं जिनके अंदर डेटा स्टोर होता है। अब वहां से काफ़ी सारी ब्रांचेस निकल रही होंगी, ब्रांचेस हमारी और नोड्स तक जाएंगी और नोड्स से फिर और ब्रांचेस निकलकर नई नोड्स बनेंगी। और यहाँ पर वो नोड्स जहाँ से और ब्रांचेस नहीं निकल रही, इनको हम कहते हैं हमारी लीफ नोड्स। ये हो जाएंगी हमारी ब्रांचेस। तो कुछ इस तरीके का हमारा ट्री स्ट्रक्चर बनता है। जब भी हम विजुअलाइज करते हैं ट्री को, डायग्राम जब भी बना रहे होंगे तो इस स्ट्रक्चर को दिमाग में हमें रखना है। अब ये तो हमारा जनरल ट्री का स्ट्रक्चर हो गया। जब हम Binary Tree की बात करते हैं तो Binary Tree हमारा स्पेशल टाइप का ट्री होता है जिसके एट मैक्स दो ही चिल्ड्रन हो सकते हैं। जैसे हमने अभी अपने ट्री में देखा कि एक नोड से हमारी कितनी भी ब्रांचेस निकल सकती थी, लेकिन एक Binary Tree के अंदर एक नोड से मैक्सिमम दो ही ब्रांच निकल सकती हैं और वो दो ही नोड्स को कनेक्ट कर सकता है। इसीलिए उसे बाइनरी, बाइनरी यानी टू, जीरो और वन, तो इसलिए उसको Binary Tree कहा जाता है। अब Binary Tree को पढ़ने से पहले हमें कुछ कुछ टर्म्स हैं जो अपने दिमाग में रखनी है, जिनको हम बार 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 यूज करेंगे। एक ट्री स्ट्रक्चर के अंदर ये होती है हमारी नोड, और जो इसके लेफ्ट में नोड आती है उसको हम कहते हैं इस नोड का लेफ्ट चाइल्ड, और जो राइट में नोड आती है उस नोड को हम कहते हैं इस नोड का राइट चाइल्ड। अब ये दोनों नीचे वाले, एक लेफ्ट चाइल्ड है एक राइट चाइल्ड है, तो चिल्ड्रन हो गए। तो ऊपर वाली नोड को हम पेरेंट नोड भी कह सकते हैं। किसका पेरेंट होगा? वन, वन होगा टू और थ्री का पेरेंट। तो हमने दो नए टर्म सीखे यहाँ पर कि पेरेंट क्या होता है और चाइल्ड क्या होता है। इसके अलावा जिन नोड्स का सेम पेरेंट होता है उसको हम सिबलिंग नोड भी कहते हैं। अब टू और थ्री का सेम पेरेंट है तो ये दोनों हमारी सिबलिंग नोड्स हो गई, तो इनको हम सिबलिंग यानी भाई बहन वाली नोड्स कह सकते हैं। अब इस ट्री में हम ध्यान से देखें तो हम लीफ को भी ढूंढ सकते हैं। लीफ कौन होगा? हमारी ये सेवन वाली नोड लीफ है क्योंकि इससे कुछ और नोड नहीं निकल रही। एट वाली नोड लीफ है, फाइव वाली नोड लीफ है, हमारी नाइन वाली नोड भी लीफ है, तो इसमें चार लीफ हैं। अब सिक्स की अगर बात करें, सिक्स एक लीफ नहीं है क्योंकि सिक्स का एक चाइल्ड है, उसका सिर्फ राइट चाइल्ड है, उसका कोई लेफ्ट चाइल्ड नहीं है, तो लेफ्ट चाइल्ड क्या है हमारा? नल है। तो इस तरीके से बात कर सकते हैं। अब एक और स्पेशल टर्म होती है जो हम ट्रीज के लिए यूज करते हैं, उसको हम कहते हैं एंसेस्टर्स। एंसेस्टर्स का हिंदी में मतलब होता है कि हमारे जो पूर्वज हैं, तो किसी भी नोड का एंसेस्टर कौन होगा? अगर सेवन के लिए एंसेस्टर देखें तो वो होगा उसका पेरेंट प्लस पेरेंट का पेरेंट और उसका भी पेरेंट, जब तक हम रूट तक नहीं पहुंच जाते। तो सेवन के एंसेस्टर में फोर आएगा और फोर का पेरेंट टू आएगा और टू का पेरेंट वन आएगा। तो सेवन के एंसेस्टर्स में तीन नोड आ जाएंगी, फोर, टू एंड वन। इसी तरीके से सिक्स के एंसेस्टर देखें तो सिक्स के एंसेस्टर्स में आएगा थ्री और साथ में वन। तो इस तरीके से किसी भी नोड का हम एंसेस्टर नोड निकाल सकते हैं। एंसेस्टर्स पर लोएस्ट कॉमन एंसेस्टर नाम का एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आता है जो बहुत सारे इंटरव्यूज में डायरेक्टली पूछा जाता है। इसीलिए ये जो बेसिक बेसिक टर्म है ये हम बार बार यूज करेंगे, पर हमें दिमाग में अभी से रखनी है।
इसके अलावा दो और स्पेशल टर्म्स हैं जो उनके बारे में हमें पता होना चाहिए, वो है हमारे लेवल्स और सब ट्री। एक ट्री के अंदर लेवल्स और सब ट्री का क्या मतलब होता है। अब जब भी हम हायरार्की की बात करते हैं, हायरार्की में हमेशा लेवल्स आते हैं, यानी एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के ऊपर होता है। तो ट्री के अंदर ये बन जाएगा हमारा लेवल वन। कुछ कुछ लोग होते हैं जो उस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं कि फर्स्ट लेवल को वो लेवल जीरो कह देते हैं, वो वाली कैलकुलेशंस भी सही होती हैं, पर हमारे course के अंदर हम लेवल वन के हिसाब से चल रहे होंगे। टू और थ्री हैं हमारी लेवल टू पर, फोर फाइव सिक्स हैं हमारे लेवल थ्री पर, और सेवन एट नाइन है हमारे लेवल फोर पर। तो इस तरीके से लेवल्स हम बता सकते हैं नोड्स के। जब भी लेवल आता है, डेप्थ नाम की भी एक टर्म आती है। लेवल होता है कि ऊपर कौन है नीचे कौन है, डेप्थ होता है गहराई। तो लेवल वन की गहराई डेप्थ है वन, लेवल टू की डेप्थ है टू, लेवल थ्री की थ्री और लेवल फोर की फोर। तो अब हमसे एक सिंपल सवाल पूछा जा सकता है कि हमारी जो नोड नंबर फाइव है उसका लेवल और डेप्थ आप बताइए। तो फाइव वाली नोड ये हो गई, हमें पता है कि ये नोड हमारे लेवल तीन पर है, तो इसका लेवल भी तीन हो जाएगा और इसकी डेप्थ भी तीन हो जाएगी। तो इस तरीके से सवाल कभी-कभी हमें करने पड़ सकते हैं जिनका कोड लिखकर हम आंसर निकालते हैं। अब दूसरी टर्म जिसकी हम बात करेंगे वो है सब ट्री। हर नोड के नीचे अपना एक छोटा ट्री होता है। किस तरीके से होता है, अगर हम इस नोड टू को देखें तो इसके लेफ्ट पार्ट में एक ये छोटा ट्री है और राइट पार्ट में ये एक छोटा ट्री है। तो इस छोटे ट्री को हम कहेंगे टू का लेफ्ट सब ट्री और इस छोटे ट्री को कहेंगे टू का राइट सब ट्री। तो टू के लेफ्ट सब ट्री में आ जाता है फोर, सेवन और एट, राइट सब ट्री में आ जाता है फाइव। उसी तरीके से अगर हम थ्री के लिए एनालाइज करें तो थ्री का कोई लेफ्ट सब ट्री है ही नहीं, क्योंकि वहां पर नल है, कोई नोड ही नहीं है। पर थ्री का एक राइट सब ट्री है जिसके अंदर दो नोड्स हैं हमारी सिक्स और नाइन। तो इस तरीके से हम किसी भी नोड के लिए उसका लेफ्ट सब ट्री देख सकते हैं और उसका राइट सब ट्री देख सकते हैं। और एक तरीके से देखा जाए तो थ्री के राइट सब ट्री में अब ये जो छोटा ट्री बना है इसके अंदर सिक्स इस छोटे वाले ट्री की रूट है। तो इस तरीके से छोटे वाले सब ट्री की भी हम रूट विजुअलाइज कर सकते हैं। तो ये हो गई हमारी दो टर्म्स, लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री। अब जी जितने भी हमने कॉन्सेप्ट सीखे हैं इनको एक छोटा सा सवाल करके हम दिमाग के अंदर बिठा लेते हैं। एक बार दिमाग में बैठ जाएंगे तो उसके बाद हम भूलेंगे नहीं। यहाँ पर हमें एक हल्का सा पॉज करना है वीडियो, खुद से इस सवाल को हमें करने की कोशिश करनी है। अगर नहीं कर पाते तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हमें रिवाइज कर सकते हैं या फिर आंसर टैली करने के लिए हम आंसर ज़रूर देखें। तो अब सवाल कुछ इस तरीके का है कि हमें ये ट्री गिवन है, ये ट्री एक binary tree है क्योंकि इसमें हर नोड को अगर हम एनालाइज करें तो एट मैक्स दो ही नोड्स हैं, या तो लीफ होगा मतलब एक भी चाइल्ड नहीं है, या फिर हमारा एक सिंगल चाइल्ड वाला नोड होगा, या फिर दो चाइल्ड वाला नोड होगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि ये पूरा का पूरा ट्री एक binary tree है। इसमें कुछ कुछ हमें सवाल हैं जो सॉल्व करने हैं। सबसे पहला है चिल्ड्रन ऑफ टू। टू हमारी ये नोड है, उसका लेफ्ट चाइल्ड है चार और उसका राइट चाइल्ड है हमारा पाँच। तो चिल्ड्रन ऑफ टू में आ जाएगा फोर और फाइव। दूसरा सवाल है number of leaves in this tree.
सेवन हमारा लीफ नोड है, एट हमारा लीफ नोड है, फाइव हमारा लीफ नोड है और नाइन हमारा लीफ नोड है। इन चारों के अलावा कोई भी ऐसा नोड नहीं है जिसका ना लेफ्ट चाइल्ड हो ना राइट चाइल्ड हो, इसीलिए हमारे ट्री के चार लीफ नोड्स हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे फोर। नेक्स्ट है पेरेंट ऑफ थ्री। थ्री वाली जो नोड है उसका हमें पेरेंट निकालना है। तो थ्री वाली नोड यहाँ पर है, इसका इमीडिएट पेरेंट यानी ऊपर वाली नोड है हमारा वन, तो थ्री का पेरेंट बन गया वन। लेवल ऑफ फाइव, इस पूरे ट्री में हमें पाँच का लेवल निकालना है, तो पाँच को देख लेंगे कहाँ पर है, पाँच यहाँ पर लाई करता है, तो लेवल ऑफ फाइव है हमारा, लेवल थ्री पर फाइव वाली नोड है, तो level of five is three. Next सवाल है sub trees of two and six. सबसे पहले टू को एनालाइज करते हैं। टू वाली नोड ये रही, इसके लेफ्ट में ये सारे नोड्स आते हैं, इसके राइट में ये फाइव वाला नोड आता है, तो ये रहा इसका लेफ्ट सब ट्री और ये रहा इसका राइट सब ट्री, तो ये सारे नोड्स हम लिख सकते हैं। अब नेक्स्ट सिक्स को एनालाइज करें तो सिक्स वाली नोड ये रही, इसका लेफ्ट सब ट्री खाली है क्योंकि उसमें नल है, इसके राइट सब ट्री में नाइन है, तो ये हो गया इसका राइट सब ट्री जिसके अंदर सिंगल नोड है विच इज नाइन. नेक्स्ट हमारा सवाल है एंसेस्टर्स ऑफ फोर, तो चार के हमें एंसेस्टर्स निकालने हैं। चार वाली नोड ये रही, चार का इमीडिएट पेरेंट है दो, दो का इमीडिएट पेरेंट है वन, वन में हम रूट पे पहुंच गए तो और ऊपर पेरेंट नहीं है, तो चार के एंसेस्टर्स हो जाएंगे टू एंड वन। तो इस तरीके से सारे के सारे ए से एफ तक हमने सवाल कर लिए। अगर ये सवाल हमने खुद से कर लिए थे तो मतलब हमें ट्रीज के बेसिक कॉन्सेप्ट काफी अच्छे से क्लियर हैं और अब हम आगे बढ़ सकते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए।
नेक्स्ट जिस टॉपिक को पढ़ेंगे उसका नाम है Build Tree Preorder, यानी यहाँ पर हम ट्री को बिल्ड करना सीखेंगे। उसके लिए हमें एक Preorder का सीक्वेंस दे रखा है। ये Preorder क्या होता है इसको हम नेक्स्ट टॉपिक के अंदर डिटेल में पढ़ रहे होंगे। ये है हमारा गिवन सीक्वेंस, इससे हमें अपने ट्री को बिल्ड करना है। यहाँ पर ये जो माइनस वन हम देख पा रहे हैं, ये वाला माइनस वन, ये वाला, ये वाला, ये सारे रिप्रेजेंट करते हैं हमारी नल नोड को। तो जब भी हमारे ट्री में हमें नल नोड डालनी होगी, मतलब हमारे नेक्स्ट जो नोड होगी चाइल्ड वो खाली होगा, तब हमने वहां पर माइनस वन लिखा हुआ है। अब यहाँ पर ट्री को कैसे बिल्ड करना है, ट्री को बिल्ड करने के लिए हम एक एक नंबर पर जाएंगे और उस नंबर से नोड क्रिएट करेंगे और फिर उसका जो नेक्स्ट नंबर होगा वो दर्शाएगा कि वो हमारी लेफ्ट नोड है और उसके आगे वाला नंबर हमारी राइट नोड है। कैसे? हम सबसे पहले जाएंगे अपने नंबर वन पर। वन क्या बन जाएगी हमारी ट्री की रूट। उसके बाद हमें ऐड करना है वन का लेफ्ट चाइल्ड, तो नेक्स्ट नंबर क्या होगा, नेक्स्ट नंबर टू हो जाएगा वन का लेफ्ट चाइल्ड। उसके बाद टू पर आ गए अब हम, अब हमें ऐड करना है टू का लेफ्ट चाइल्ड, तो टू के लेफ्ट चाइल्ड के लिए टू से एक आगे बढ़ेंगे, यानी फोर पर हम आ रहे होंगे, तो फोर को यहाँ पर ऐड कर देंगे एज टू का लेफ्ट चाइल्ड। अब हमें फोर का लेफ्ट चाइल्ड ऐड करना है तो फोर से नेक्स्ट जाएंगे, नेक्स्ट जाएंगे तो माइनस वन आएगा, यानी यहाँ पर आएगा नल। उसके बाद फोर का अब हमें राइट चाइल्ड ऐड करना है, तो यहाँ पर भी क्या आएगा, यहाँ पर भी आएगा नल, क्योंकि माइनस वन के बाद दोबारा से माइनस वन है। अब हम एक लेवल ऊपर चले जाएंगे, ऊपर आए टू पर, अब टू का राइट चाइल्ड जब हमें ऐड करना है तो हम एक आगे जाएंगे और आ जाएंगे फाइव पर, तो फाइव बन जाएगा टू का राइट चाइल्ड।
अब फाइव का लेफ्ट चाइल्ड ऐड करना है तो फाइव से एक आगे यानी माइनस वन, तो नल आ जाएगा। फाइव का राइट चाइल्ड वहां पर भी माइनस वन है तो फिर नल आ जाएगा। अब एक लेवल ऊपर जाएंगे, फाइव के लिए सब कुछ कंप्लीट है, टू के लिए सब कुछ कंप्लीट है। अब आ गए वन पर, अब ऐड करना है वन का राइट चाइल्ड, तो माइनस वन से आगे बढ़कर थ्री पर आए, थ्री बन गया वन का राइट चाइल्ड। अब थ्री का लेफ्ट चाइल्ड हमें बनाना है, तो थ्री के लेफ्ट में हम आएंगे, थ्री के बाद क्या है, थ्री के बाद है माइनस वन, तो यहाँ पर आ जाएगा नल। उसके बाद थ्री के राइट चाइल्ड की तरफ जाते हुए हम माइनस वन से एक आगे आएंगे सिक्स पर, तो थ्री का राइट चाइल्ड बन जाएगा सिक्स। उसके बाद सिक्स का लेफ्ट चाइल्ड की जब बात करेंगे तो सिक्स के बाद है माइनस वन, तो यहाँ पर नल आ जाएगा। एक और माइनस वन है तो यहाँ पर भी आ जाएगा नल। इस तरीके से हमारा जो ट्री बनेगा वो कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें वन सबसे ऊपर होगा, उसके बाद होगा हमारा नोड टू, उसके बाद होगा हमारा नोड फोर, टू का जो राइट चाइल्ड होगा वहां पर आएगा हमारा नोड फाइव, एंड फाइनली वन का जो राइट चाइल्ड होगा वो बनेगा हमारा नोड थ्री और थ्री का राइट चाइल्ड बनेगा हमारा नोड सिक्स। यहाँ पर जिस भी नोड के पास लेफ्ट में भी नल है, राइट में भी नल है, लेफ्ट में भी नल है, राइट में भी नल है, वो सारे के सारे नोड्स एक्चुअल ट्री के लीफ नोड्स हैं। तो कुछ इस तरीके का हमारा फाइनल ट्री स्ट्रक्चर हमें दिखाई देगा। अब इस पूरे प्रोसेस का हमें कोड लिखना है। अब अपने ट्री को बिल्ड करने के लिए हमारे पास ऑलरेडी सारी की सारी जो नोड्स है उनका डेटा गिवन है। किस सीक्वेंस में गिवन है? Preorder सीक्वेंस में। सबसे पहले हम अपनी स्टैटिक क्लास नोड बनाएंगे। स्टैटिक क्लास नोड के अंदर आएगा हमारा इंट डेटा, उसके साथ नोड लेफ्ट, उसके बाद नोड राइट। अब यहाँ पर कंस्ट्रक्टर आएगा जिसमें हमारा डेटा स्टोर्ड है। अब this dot data is equal to data, this dot left के अंदर हम शुरुआत में क्या लिख रहे होंगे? नल। तो लेफ्ट चाइल्ड शुरू में नल है, राइट चाइल्ड शुरू में नल है। This dot right भी हो जाएगा हमारा नल। ये बन गई हमारी नोड क्लास जो हर एक ट्री की सिंगल नोड को रिप्रेजेंट करेगी। इसके अलावा हम एक स्टैटिक क्लास बनाएंगे जिसको नाम देंगे binary tree, और इसके अंदर एक फंक्शन होगा public static node build tree. ये फंक्शन क्या करेगा, हमारी सारी की सारी नोड्स को लेगा, तो जो हमारा एरे है नोड्स का उसको हम पास करेंगे यहाँ पर और रिटर्न कर देगा हमारे रूट नोड को। तो इस तरीके से फंक्शन काम कर रहा होगा। और मेन फंक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, एक binary tree बना लेंगे binary tree क्लास से, और अपने ट्री के लिए हम कॉल करेंगे अपना Build Tree फंक्शन जिसके अंदर अपनी नोड्स पास कर देंगे, और यहाँ से हमारे पास नोड में रिटर्न होकर आएगा अपने ट्री का रूट। तो इस रूट के लिए हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें कर सकते हैं, ये हमारे पूरे ट्री को रिप्रेजेंट करता है।
अब अपने फंक्शन को कैसे बिल्ड करेंगे? हमें पता है कि अगर हमें नोड्स का सारा डेटा दिया हो Preorder सीक्वेंस में तो क्या करना है, एक एक इंडेक्स पर जाकर ट्रैवल करना है। तो उस इंडेक्स पर ट्रैवल करने के लिए हमें एक वेरिएबल चाहिए होगा स्टैटिक टाइप का, स्टैटिक इंट इंडेक्स। इसको इनिशियलाइज करेंगे माइनस वन के साथ। माइनस वन के साथ क्यों? ताकि इसको हम बार बार इंक्रीमेंट कर करके हम अपनी पूरी लेंथ तक लेकर जा सके। जैसे ही फंक्शन कॉल होगा ये इंडेक्स अपडेट हो जाएगा। पहली बार में ही अपडेट होकर माइनस वन से जीरो हो जाएगा। तो जीरोथ इंडेक्स को यानी रूट को हम सबसे पहले क्रिएट कर लेंगे। अब नोड्स वाले डेटा को जब हम रीड करेंगे, जैसे नोड्स ऑफ इंडेक्स की वैल्यू अगर माइनस वन आ जाती है, वहां पर हमें डायरेक्टली रिटर्न कर देना है अपने नल को। नल को क्यों? क्योंकि हमारी जो माइनस वन है वो रिप्रेजेंट करता है कि यहाँ पर नल नोड बनेगी। नल नोड एक बार बना दी, उसका ना कोई लेफ्ट चाइल्ड होता है ना कोई राइट चाइल्ड, तो डायरेक्टली नल को रिटर्न कर दो। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद हमें बाकी डेटा के लिए अपनी नई नोड बनानी है, न्यू नोड, और इसमें आ रहा होगा हमारे पास नोड्स ऑफ इंडेक्स। अब सबसे पहले नई नोड का लेफ्ट सब ट्री क्रिएट करेंगे, कॉल लगाएंगे Build Tree को जिसमें पास करेंगे नोड्स, और यहाँ से जो भी नोड रिटर्न होकर आएगा उसको न्यू नोड के लेफ्ट में स्टोर करवा देंगे। अब बिल्ड करेंगे न्यू नोड का राइट सब ट्री, तो new node dot right is equal to build tree, और उसके अंदर पास करेंगे अपनी नोड्स को, और यहाँ से रिटर्न कर देंगे न्यू नोड को। तो कुछ इस तरीके से हमारी सारी की सारी नोड्स हैं वो क्रिएट हो जाएंगी रिकर्सिवली। हर नोड को क्रिएट होने के बाद उसका लेफ्ट सब ट्री क्रिएट होगा, फिर उसका राइट सब ट्री क्रिएट होगा और फिर वो रिटर्न हो जाएगी। तो इस तरीके से रिकर्सिवली एंड में क्या रिटर्न होगी, हमारी रूट नोड रिटर्न होगी। इसको वेरीफाई भी कर लेते हैं। लास्ट में क्या करेंगे, अपनी रूट का डेटा प्रिंट करवा लेंगे, और अगर ट्री सही बिल्ड हुआ है तो रूट के डेटा में ये वन स्टोर्ड होगा। तो रूट के डेटा को जब प्रिंट करवाएंगे तो वन प्रिंट होकर आएगा हमारे पास। इस पूरे के पूरे कोड को सेव करके रन कर लेते हैं। आउटपुट में हमारे पास आया है वन, विच इज ट्रू, क्योंकि वन ही आना चाहिए। हमने जो ट्री विजुअलाइज किया था अभी वो सेम ट्री हमारे कोड के अंदर क्रिएट हो गया है। नेक्स्ट चीज जिसकी हम बात करेंगे ट्रीज के अंदर वो है हमारे ट्रेवर्सल्स। ट्रेवर्सल करना यानी ट्री पर ट्रैवल करना। एक ट्री पर हम काफ़ी तरीकों से ट्रैवल कर सकते हैं, लेकिन binary trees के अंदर चार सबसे क्लासिकल वेज होते हैं ट्रीज पर ट्रैवल करने के। इन वेज का सिर्फ यहाँ पर हम सिर्फ कोड नहीं लिख रहे होंगे, इनकी काफ़ी सारी इंप्लीमेंटेशन है, और अगर हम ये अच्छे से समझते हैं तो इंटरव्यू के टाइम पर अगर नई प्रॉब्लम आएगी तो बहुत अच्छे से हम कर पाएंगे। पहले ट्रेवर्सल जिसकी हम बात कर रहे होंगे वो है हमारा Preorder Traversal, जिसकी अभी हमने सीक्वेंस की भी बात की थी। इसके अंदर एक रूल होता है। रूल ये कहता है सबसे पहले रूट पर ट्रैवल कर लो, फिर रूट के लेफ्ट सब ट्री पर ट्रैवल कर लो, फिर रूट के राइट सब ट्री पर ट्रैवल कर लो। और रिकर्सिवली हमें यही करना है। Preorder Traversal एक रिकर्सिव टेक्निक है, रिकर्जन का यूज करेंगे यहाँ पर। यहाँ पर हमें एक ट्री दिया होगा तो उसके सबसे पहले रूट नोड पर ट्रैवल करना है, फिर लेफ्ट सब ट्री पर ट्रैवल करते करते उसके डेटा को लिखते जाना है, फिर राइट सब ट्री पर ट्रैवल करना है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल में हमें ये ट्री दिया हुआ है, तो रूल क्या कहता है, पहले रूट, फिर लेफ्ट सब ट्री, फिर राइट सब ट्री। तो रूट पर पहले ट्रैवल करेंगे, यानी वन पर पहले आएंगे तो प्रिंट कर देंगे वन को। उसके बाद वन के लेफ्ट सब ट्री में जाएंगे, यानी इस पूरे के पूरे पोर्शन में जा रहे होंगे, तो वन से आएंगे हम टू पर। अब टू पर जैसे ही पहुंच गए, टू के लिए भी सेम रूल फॉलो करना है, यानी अब इस सब ट्री की अगर बात करें तो इस सब ट्री में टू क्या है, टू हमारा रूट बन गया। इस छोटे ट्री का रूट टू है। अगर इस वाले सब ट्री की बात करें तो छोटे ट्री का रूट फोर है। तो इस तरीके से सब ट्री का भी हम एक तरीके से रूट विजुअलाइज कर सकते हैं। तो टू पर आ गए तो टू बन गया हमारे सब ट्री का रूट। तो यहाँ पर भी क्या करना है, पहले रूट को लिख लेना है, तो टू को लिख लेंगे अपने आउटपुट में, फिर टू के लेफ्ट सब ट्री पे जाएंगे। अब फोर बन गया सब ट्री का रूट, तो फोर को भी लिख लेंगे, फोर को हमने आउटपुट में लिख लिया। अब फोर का तो लेफ्ट सब ट्री है ही नहीं, यानी यहाँ पर नल नोड है, फोर का राइट सब ट्री भी नहीं है, यहाँ पर भी नल नोड है। तो अब वापस फोर से हम जाएंगे टू पर, टू का लेफ्ट सब ट्री पूरा कवर हो गया, यानी हमने सेकंड स्टेप भी कर लिया, उससे पहले फर्स्ट भी कर लिया था। अब हम थर्ड स्टेप को करेंगे, यानी राइट सब ट्री में जाएंगे। टू के राइट सब ट्री में जाएंगे तो फाइव आएगा, फाइव को कर देंगे प्रिंट। फाइव का कोई लेफ्ट सब ट्री नहीं है, कोई राइट सब ट्री नहीं है, तो फाइव से वापस पे जाएंगे टू पर, वापस से जाएंगे वन पर। अब वन का पूरा का पूरा हमारा लेफ्ट सब ट्री कवर हो गया है। अब है वन के राइट सब ट्री की बारी। वन के राइट सब ट्री के लिए हम जाएंगे पहले थ्री पर, तो थ्री को लिख देंगे। उसके बाद थ्री के लेफ्ट सब ट्री में जाएंगे, थ्री के लेफ्ट सब ट्री में क्या है, कुछ भी नहीं है, तो वहां पर कुछ प्रिंट नहीं करना। फिर जाएंगे थ्री के राइट सब ट्री में, तो थ्री के राइट सब ट्री में जैसे ही जाएंगे वहां पर आ जाएगा सिक्स, सिक्स को हम कर देंगे प्रिंट। तो ये जो हमारा पूरा का पूरा सीक्वेंस आया है इसको हम कहते हैं अपना Preorder सीक्वेंस या Preorder Traversal का आउटपुट। अब इस पे हम सवाल पूछ सकते हैं कि दीदी पिछली बार हमने Preorder सीक्वेंस की बात करी थी, उसमें तो माइनस वन जैसा कुछ लिख रहा था नल नोड के लिए, वो कहाँ पर गया? तो यहाँ पर हम जब भी नल नोड पर आए हमने कुछ नहीं प्रिंट किया। अब जब भी हम नल नोड पर आ रहे हैं वहां पर हम माइनस वन भी प्रिंट कर सकते थे। माइनस वन प्रिंट करते तो आउटपुट क्या आता, सबसे पहले आते हम वन पर, वन से जाते हम टू पर, टू से जाते फोर पर, फोर से जाते नल पर, तो माइनस वन आ गया। फिर राइट सब ट्री में जाते तो भी माइनस वन आता। फिर वापस से हम टू पर जाते, फिर आते फाइव पर, फाइव पर आ गए, फाइव के लेफ्ट में आते माइनस वन, फाइव के राइट में आते माइनस वन। उसके बाद दोबारा से ऊपर जाते वन पर, अब वन के राइट सब ट्री में आएंगे, राइट सब ट्री में आएंगे थ्री को प्रिंट करवाएंगे, फिर लेफ्ट सब ट्री में आएंगे तो माइनस वन आएगा, फिर राइट में आएंगे तो सिक्स आएगा, इसका लेफ्ट सब ट्री माइनस वन, इसका राइट सब ट्री माइनस वन।
इस तरीके से ये जो सीक्वेंस बनेगा ये भी हमारा Preorder सीक्वेंस है, बस इसमें हमने नल को माइनस वन लिख दिया और ऊपर वाले में हमने नल को कुछ नहीं लिखा। हम इस वाले का हम पूरा कोड लिखने वाले हैं। अगर आपको माइनस वन का लिखना है वो भी लिखना आसान है, पर वो एक होमवर्क प्रॉब्लम होगा। अभी जो हमने ट्री बनाया था हम उसी के लिए अपना पूरा का पूरा Preorder लिखेंगे। तो यहाँ पर लिख देते हैं public static void pre order. Pre order में हम पास कर रहे होंगे अपने ट्री का रूट। Preorder क्या कहता है, सबसे पहले रूट की वैल्यू प्रिंट करवा दो, फिर पूरे लेफ्ट सब ट्री में प्रिंट करवा दो, फिर पूरे राइट सब ट्री को प्रिंट करवा दो। तो सबसे पहले हम प्रिंट करवा देंगे रूट डॉट डेटा को। उसके बाद हम क्या करेंगे, कॉल लगा देंगे Preorder की ही, और कॉल लगाएंगे रूट के लेफ्ट के लिए। फिर दोबारा से एक कॉल लगाएंगे Preorder की, और इस बार कॉल लगाएंगे रूट के राइट सब ट्री के लिए। अब यहाँ पर बेस केस ये होगा कि अगर किसी भी पॉइंट पर हमारा रूट नल हो जाता है तो वहां पर हमें कुछ प्रिंट नहीं करना, वहां पर खाली रखना है। जिन स्टूडेंट्स जो, जो स्टूडेंट्स चाहते हैं माइनस वन प्रिंट हो, वो यहाँ पर माइनस वन भी प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर हम सीधा कर जाएंगे रिटर्न। अब अपने एग्जिस्टिंग ट्री के लिए हम कॉल लगाते हैं अपने Preorder को, Preorder ऑफ रूट, और देखते हैं कि आउटपुट में हमारे पास क्या आएगा। आउटपुट में हमारे पास आया one two four five three six. तो यहाँ पर भी Preorder सीक्वेंस जब भेजा था, पहले था वन टू फोर, फिर था फाइव, फिर था थ्री और फिर था सिक्स। तो इस तरीके से Preorder सीक्वेंस हमारा काम करता है। अब इसे Preorder इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें रूट सबसे पहले आ जाती है। प्री यानी जो पहले ही हो जाए, तो रूट पहले ही आ गई, इसलिए इसका नाम है Preorder. पहले रूट आती है, फिर लेफ्ट सब ट्री आता है, फिर राइट सब ट्री आता है। तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी big of N. Big of N क्यों होगी? क्योंकि हम एक एक करके एन नोड्स, सारे के सारे नोड्स पर गए, इसीलिए इसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो बिग ऑफ एन हो जाएगी। नेक्स्ट ट्रेवर्सल जिसकी हम बात करेंगे उसका नाम है Inorder Traversal. इसको इन ऑर्डर इसलिए कहा गया है क्योंकि इसमें रूट जो है वो मिडल में आता है, इन बिटवीन आता है। इसके भी तीन रूल्स है। पहला रूल है कि हम लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवा दें। दूसरा स्टेप है कि हम रूट की वैल्यू को प्रिंट करवा दें। तीसरा स्टेप है कि हम राइट सब ट्री की वैल्यू को प्रिंट करवा दें। तो एक एग्जाम्पल के साथ समझें तो हमारे पास ये ट्री गिवन है जिसमें पहला स्टेप है कि हम लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवाएं, दूसरा रूट को, तीसरा राइट सब ट्री को। तो सबसे पहले हम वन पर आए, वन पर आ तो गए पर वन की वैल्यू को भी प्रिंट नहीं करवाना, पहले वन के पूरे के पूरे राइट सब ट्री को प्रिंट करवाना है। तो वन से पहले टू पर गए, टू पर आ गए, अब भी टू की वैल्यू को प्रिंट नहीं करवाना, टू के पहले लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवा लेना है। टू से गए फोर पर, फोर पर आ गए हैं। अब फोर को प्रिंट नहीं करवाना, फोर के पूरे लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवाना है। फोर के लेफ्ट सब ट्री पर जाएंगे तो खाली होगा। अब हम फोर को प्रिंट करवा सकते हैं। तो सबसे पहले प्रिंट होगा हमारे लिए फोर, उसके बाद एक ऊपर जाएंगे, टू का लेफ्ट सब ट्री पूरा प्रिंट हो चुका होगा तो अब प्रिंट करवाएंगे टू को। फिर जाएंगे टू के राइट सब ट्री की तरफ, तो फाइव को प्रिंट करवाने से पहले देखेंगे कि फाइव के लेफ्ट सब ट्री में क्या है, कुछ भी नहीं है, तो अब फाइव को प्रिंट करवा सकते हैं। फाइव को प्रिंट करवाया, फिर देखा फाइव का राइट सब ट्री, वहां पर भी कुछ नहीं है, तो वापस से टू पर आ गए। अब टू से वापस हम आए वन पर, वन का पूरा लेफ्ट सब ट्री प्रिंट हो चुका है, यानी टू फोर फाइव प्रिंट हो चुके हैं। अब हम प्रिंट करवा देंगे वन की वैल्यू को, तो वन को यहाँ पर प्रिंट करवा दिया। अब प्रिंट करवाएंगे वन के राइट सब ट्री को, तो थ्री पर आ गए। थ्री को प्रिंट करवाने से पहले देखना है कि थ्री का लेफ्ट सब ट्री प्रिंट हो गया क्या। थ्री का तो लेफ्ट सब ट्री है ही नहीं, नल है, तो अब हम थ्री को प्रिंट करवा सकते हैं। थ्री को हमने आउटपुट में प्रिंट करवा दिया। उसके बाद जाएंगे थ्री के राइट सब ट्री की तरफ। थ्री के राइट सब ट्री में सिक्स आ गया। सिक्स को प्रिंट करवाने से पहले देखेंगे सिक्स का लेफ्ट सब ट्री है क्या, वहां पर है नल। फिर वापस से आ गए सिक्स पर, सिक्स को प्रिंट करवा देंगे। फिर सिक्स के राइट सब ट्री में देखेंगे वो भी नल है। अब वापस से थ्री पर जाएंगे, वापस से वन पर जाएंगे। तो इस तरीके से ये हमारा पूरा का पूरा आउटपुट आ जाएगा हमारे Inorder Traversal का।
अब Inorder Traversal का कोड भी सिंपल सा पांच लाइनों का कोड होने वाला है। एक फंक्शन बना लेंगे public static void in order node node root. यहां पर सबसे पहले चेक कर लेंगे कि रूट हमारी नल है क्या। जिस भी केस में रूट नल होती है वहां पर कुछ नहीं प्रिंट करवाना होता, वहां से सिंपली कर जाएंगे हम रिटर्न। अब इन ऑर्डर के रूल्स क्या कहते हैं, सबसे पहले लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवा लीजिए, तो इन ऑर्डर ही कॉल कर देंगे हम रूट के लेफ्ट सब ट्री के लिए। उसके बाद वैल्यू प्रिंट करवाएंगे अपने रूट के डेटा की। उसके बाद कॉल लगाएंगे इन ऑर्डर से रूट के राइट के लिए। तो पहले लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवाया, फिर रूट को प्रिंट करवाया, फिर हमने प्रिंट करवाया रूट के राइट को। इस तरीके से हम इन ऑर्डर की फॉर्म में पूरा का पूरा अपना ट्री प्रिंट कर लेते हैं। यहाँ पर Preorder की जगह कॉल करेंगे इन ऑर्डर को, इसको सेव कर लेते हैं और रन करते हैं। आउटपुट में हमारे पास वही ऑर्डर आएगा जो हमने अभी बनाया था, यानी four two five one three six.
Next जिस ट्रेवर्सल की हम बात करेंगे उसको कहते हैं पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल। पोस्ट का क्या मतलब है, यहाँ पर रूट बाद में आएगा, पोस्ट यानी बाद में। पहले Preorder में रूट फर्स्ट में आ रहा था, इन ऑर्डर में सेकंड में आ रहा था, अब पोस्ट ऑर्डर में रूट लास्ट में आएगा। तो रूल्स क्या कहते हैं, रूल कहता है पहले लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवा लो, फिर राइट सब ट्री को प्रिंट करवा लो और एंड में अपनी रूट को प्रिंट करवाओ। तो इस तरीके का रूल है।
अगर अप्लाई करें अपने ट्री पर तो पहले हमें प्रिंट करवाना है लेफ्ट सब ट्री को, फिर राइट सब ट्री को, फिर अपनी रूट को। तो सबसे पहले हम वन पर होंगे, वन को अभी प्रिंट नहीं करवाना, पहले वन के पूरे लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवा लेना है। फिर टू पर आएंगे, टू को भी अभी प्रिंट नहीं करवाना। फिर फोर पर आएंगे, फोर के पहले लेफ्ट सब ट्री को देखेंगे, वो तो खाली है। फिर राइट सब ट्री को देखेंगे, वो भी खाली है, ये भी खाली, ये भी खाली। अब हम फोर को प्रिंट करवा सकते हैं। तो आउटपुट में पहले आएगा फोर, फिर जाएंगे टू पर। अब टू को प्रिंट करवाने से पहले टू के राइट सब ट्री को प्रिंट करवाना ज़रूरी है। टू के राइट सब ट्री में फाइव आ गया, फाइव का लेफ्ट सब ट्री खाली, राइट सब ट्री खाली, तो प्रिंट करवा देंगे फाइव को। फाइव से वापस आएंगे टू पर। अब टू का लेफ्ट सब ट्री भी प्रिंट हो गया है, राइट सब ट्री भी प्रिंट हो गया है। अब हम टू को प्रिंट करवा सकते हैं, तो टू को यहाँ पर करवा देंगे प्रिंट। फिर वापस से जाएंगे वन पर, वन का लेफ्ट सब ट्री तो प्रिंट हो गया पर राइट सब ट्री बाकी है, तो वापस से वन के राइट सब ट्री में जाएंगे थ्री पर। थ्री का लेफ्ट सब ट्री है खाली, पर थ्री का राइट सब ट्री तो खाली नहीं है ना, तो पहले राइट सब ट्री को प्रिंट करवाएंगे। तो पहले प्रिंट होगा सिक्स, सिक्स के बाद प्रिंट होगा थ्री, और अब थ्री के बाद लास्ट में प्रिंट होगी हमारी ट्री की रूट जो कि है वन। तो इस तरीके से हमारा पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल अपने ट्री के लिए कुछ ऐसा दिखेगा।
इस ट्रेवर्सल के कोड की बात करें तो उसके लिए भी सिंपल सा हम फंक्शन लिखेंगे जिसमें पास कर रहे होंगे अपने ट्री की रूट। अगर हमारी जो रूट है वो नल है तो उस केस में सिंपली कर देंगे हम रिटर्न। नहीं तो पहला स्टेप क्या था, लेफ्ट सब ट्री को प्रिंट करवाना, तो पोस्ट ऑर्डर कॉल कर देंगे अपने रूट के लेफ्ट के लिए। उसके बाद पोस्ट ऑर्डर कॉल कर देंगे अपने रूट के राइट के लिए। उसके बाद प्रिंट करवा देंगे हम अपने रूट के डेटा को। इसको कर लेते हैं सेव। मेन फंक्शन से कॉल करेंगे पोस्ट ऑर्डर को और इसको रन करें तो आउटपुट हमारे पास वही आएगा जो अभी हमने एनालाइज किया, यानी four five two six three and one. यहाँ पर जो वन है वो हमारे ट्री का रूट है जो एंड में प्रिंट होगा हमेशा पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल के अंदर। यहाँ पर इन ऑर्डर और पोस्ट ऑर्डर दोनों की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी बिग ऑफ एन है। क्यों? क्योंकि हम एक नोड पर एक बार ही जा रहे हैं और इस तरीके से सारी नोड्स पर जा रहे हैं, तो हमें लीनियर टाइम लग रहा होगा, यानी बिग ऑफ एन का टाइम।
नेक्स्ट ट्रेवर्सल जिसकी हम बात करेंगे और जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है उसका नाम है level order traversal. Level order में हम डेटा को प्रिंट करेंगे लेवल वाइज। तो फर्स्ट लेवल पर वन है तो प्रिंट होगा वन, सेकेंड लेवल पर टू और थ्री है तो प्रिंट होंगे टू और थ्री, थर्ड लेवल पर फोर फाइव सिक्स है तो प्रिंट होंगे फोर फाइव सिक्स। और हर लेवल के बाद हम एक नेक्स्ट लाइन ज़रूर दे रहे होंगे। तो इस तरीके से हमारा लेवल ऑर्डर का डेटा कुछ ऐसा दिखेगा।
इसको हम सिंपली नहीं कर सकते, यानी अभी तक हमने जो Preorder किया था, इन ऑर्डर किया था, पोस्ट ऑर्डर किया था, तीनों को रिकर्जन से किया था। हम Level Order Traversal में आइटरेशन का यूज करेंगे, आइटरेटिवली करेंगे, रिकर्जन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। और इस ट्रेवर्सल के लिए हम एक और डेटा स्ट्रक्चर यूज करेंगे, वो है हमारा क्यू डेटा स्ट्रक्चर। क्यू एक बनाएंगे, क्यू को यहाँ पर क्यू यूज कर रहे हैं ताकि हम उसकी first in first out property का इस्तेमाल कर सकें। क्यू में फीफो यूज होता है, उस फीफो प्रॉपर्टी की हमें यहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी लेवल ऑर्डर प्रिंट करवाने के लिए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एक एक करके अपने ट्री को लेवल वाइज ट्रैवल करना है। लेवल वाइज कहने का क्या मतलब है, सबसे पहले वन पर जाएंगे, वन को अपनी क्यू में स्टोर करा लेंगे। अब जैसे ही एक लेवल खत्म हो गया, वन को हम बाहर निकाल लेंगे और वन को करवा देंगे प्रिंट। जैसे ही एलिमेंट को बाहर निकाला, उसके दोनों चिल्ड्रन को वहां पर स्टोर करवा दो। वन का लेफ्ट चाइल्ड है टू, राइट चाइल्ड है थ्री। तो क्यू में जैसे ही वन को बाहर निकाला, पहले स्टोर कराया टू को, फिर स्टोर कराया थ्री को। अब बाहर निकाल लेंगे टू को, टू को करवा देंगे प्रिंट। टू को बाहर निकाला, वैसे ही उसका लेफ्ट राइट वहां पर स्टोर करवा दो, यानी फोर और फाइव को हम क्यू के अंदर स्टोर करा देंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ हमें इंपॉर्टेंट नोट करने की जो ज़रूरत है कि थ्री के बाहर निकलने से पहले फोर और फाइव यानी वन के लेफ्ट और राइट चाइल्ड क्यू में स्टोर हो गए। इसी को फीफो प्रॉपर्टी कहते हैं, यानी जो पहले आया वही पहले बाहर जाएगा, और टू पहले बाहर आया तो थ्री जो है उसके बाहर आने से पहले टू के चिल्ड्रन क्यू के अंदर चले गए। इस तरीके से हम लेवल वाइज चल पा रहे होंगे। नेक्स्ट हम क्यू से निकाल लेंगे थ्री को, थ्री को हमने बाहर प्रिंट करवा दिया। थ्री को जैसे ही प्रिंट करवाया उसके लेफ्ट चाइल्ड को स्टोर करा लेंगे, जो है नहीं तो कुछ नहीं स्टोर कराना, और राइट चाइल्ड को स्टोर करवा लेंगे जो कि है सिक्स। उसके बाद बाहर लेकर आएंगे फोर को, तो फोर यहाँ पर आ गया, फिर लेकर आएंगे फाइव को तो फाइव आ गया, फिर लेकर आएंगे सिक्स को तो सिक्स आ गया। अब इनके कोई चिल्ड्रन नहीं थे क्योंकि लीफ नोड्स थे तो कुछ प्रिंट हमें कराने की जरूरत नहीं है। अपने ट्रेवर्सल के आउटपुट को देखें तो that is one two three four five six. पहले लेवल पर आया वन, फिर आया टू थ्री, फिर आया फोर फाइव सिक्स। अब यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ हमारे पास रह गई है, वो छोटी सी चीज़ ये है कि हमारा नेक्स्ट लाइन यहाँ पर नहीं आ पा रहा, यानी हर लेवल के बाद हमें नेक्स्ट लाइन देना था, वो यहाँ पर नहीं आया। वो कैसे आए? वो इस तरीके से आएगा कि हम क्या करेंगे, शुरुआत में ही अपनी क्यू के अंदर पहले रूट को स्टोर कराने के बाद एक नल स्टोर करा देंगे। हम बनाएंगे अपनी एक क्यू और क्यू के अंदर शुरुआत में हमने स्टोर कराया वन को और नल को। नल को जैसे ही स्टोर कराया, नल क्या दिखाता है, नल का मतलब यहां पर है नेक्स्ट लाइन। तो अब हम वन को बाहर निकालेंगे। वन को बाहर निकालते ही हमने वन को कर दिया प्रिंट और टू और थ्री को कर दिया क्यू के अंदर स्टोर। तो टू और थ्री को क्यू के अंदर स्टोर कर दिया। अब सेकंड जो एलिमेंट बाहर निकलेगा वो टू नहीं होगा, वो नल होगा। नल जैसे ही बाहर निकले मतलब यहाँ पर नेक्स्ट लाइन खत्म हुई है, मतलब अब यहाँ पर हमें आउटपुट को नेक्स्ट लाइन में लेकर आना है, पर नल जैसे ही हम बाहर निकालें उसको वापस क्यू के अंदर डाल देना है।
तो टू थ्री के बाद दोबारा से हम नल को वापस डाल देंगे और अब निकालेंगे टू को, तो टू आएगा हमारी नेक्स्ट लाइन के ऊपर क्योंकि यहाँ पर आया था नल। अब टू के लेफ्ट चाइल्ड और राइट चाइल्ड को क्यू के अंदर स्टोर करा देंगे, फोर और फाइव को। इसके बाद निकालेंगे थ्री को, थ्री आ गया बाहर, अब थ्री का लेफ्ट चाइल्ड है नहीं, राइट चाइल्ड को स्टोर करा देंगे क्यू में, तो सिक्स हमारा क्यू के अंदर आ जाएगा। उसके बाद निकालेंगे नल को, नल को निकालने का मतलब है कि यहाँ पर नेक्स्ट लाइन आनी चाहिए, नल को निकाला है वैसे ही नल को हम वापस डाल देंगे ताकि आगे की जो नेक्स्ट लाइन है उनको भी हम ट्रैक कर सकें। अब उसके बाद निकालेंगे फोर को, फोर यहाँ पर आ गया, उसके कोई लेफ्ट चाइल्ड राइट चाइल्ड है नहीं। फिर निकालेंगे फाइव को, फाइव यहाँ पर आ गया, सिक्स को निकालेंगे, सिक्स यहाँ पर आ गया। फिर निकालेंगे नल को, नल मतलब यहाँ पर नेक्स्ट लाइन आनी चाहिए। पर अब नल को वापस डालने से पहले एक चीज़ चेक कर लेंगे, अब तो हमारी पूरी क्यू खाली है, अब तो आगे कोई नेक्स्ट लाइन हमें देना ही नहीं पड़ेगा, इसलिए नल को वापस नहीं डालेंगे और सिंपली रोक देंगे वहाँ पर अपने ऑपरेशंस को। तो इस तरीके से आउटपुट एनालाइज करें तो पहली लाइन में हमारे पास प्रिंट हुआ है वन, दूसरी लाइन में प्रिंट हुआ है टू एंड थ्री, तीसरी लाइन में प्रिंट हुआ है फोर फाइव एंड सिक्स। इस तरीके से हमारा Level Order Traversal काम करता है। यहाँ पर हमने तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया, क्योंकि फीफो प्रॉपर्टी का इस्तेमाल किया ताकि हम एक स्पेशल चीज़ कर पाएँ, जो ये है कि अपने सिबलिंग से पहले अपने चिल्ड्रन को हम प्रोसेस कर पाएँ, यानी थ्री के निकलने से पहले फोर और फाइव को अंदर डाल दें, तभी हमारा जो Level Order Traversal है वो प्रिंट हो रहा होगा। सेकेंड चीज़ जिसका इस्तेमाल किया वो ये थी कि नल को यूज़ किया नेक्स्ट लाइन दिखाने के लिए। और थर्ड चीज़ जिसका इस्तेमाल किया वो है हमारी बी एफ एस यानी ब्रेड्थ फर्स्ट सर्च प्रॉपर्टी। एक होता है डी एफ एस, डी एफ एस यानी डेप्थ फर्स्ट, एक होता है B F S breadth first. Breadth first क्या कहता है कि टू के बाद तीन प्रिंट हो, फोर और फाइव प्रिंट ना हो। लेकिन जब भी हम pre order, post order, in order की बात करते हैं, उसमें पहले लेफ्ट सब ट्री इस तरीके से, मतलब हम डेप्थ में जा रहे होते हैं। यहाँ पर हम डेप्थ में नहीं जाते लेवल ऑर्डर के अंदर, इसमें हम ब्रेड्थ में जाते हैं, मतलब अपने साथियों को पहले प्रिंट करते हैं। तो यहाँ पर D F S, B F S की हमने एक कॉन्सेप्ट सीखा है जिसको हम ग्राफ्स में बहुत ज़्यादा इंप्लीमेंट करते हैं। वहाँ पर D F S traversal, B F S traversal होता है। अगर आपसे कोई पूछे ट्री का बी एफ एस ट्रेवर्सल क्या होता है, तो सिंपली Level Order Traversal होता है। डी एफ एस क्या होता है? डी एफ एस हम post order, in order, pre order वगैरह को कह सकते हैं क्योंकि उसमें हम डेप्थ में जा रहे हैं। और Level Order Traversal की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो वो भी बिग ऑफ एन होती है। क्यों बिग ऑफ एन होती है? क्योंकि यहाँ पर भी हर एक सिंगल नोड में हम एक एक बार गए हैं। अपनी अगर क्यू को एनालाइज करें तो क्यू के अंदर एक एलिमेंट एक ही बार आया है और एक ही बार बाहर चला गया है, तो लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है हमारे लेवल ऑर्डर की। अब अपने सेम ट्री के लिए Level Order Traversal का कोड लिखते हैं। Public static void level order. इसके अंदर भी हमारी जो रूट है ट्री की वो आ रही होगी हमारे पास। सबसे पहले हमें क्या करना है, क्यू क्रिएट करना है। इसके अंदर अपने ट्री के हम नोड्स को स्टोर करेंगे। न्यू लिंक लिस्ट से अपनी जो क्यू है वो बना लेते हैं, ऊपर इंपोर्ट कर लेते हैं Java dot util dot all. इसमें हमारी क्यू भी आ जाएगी और हमारी लिंक लिस्ट भी आ जाएगी। अब सबसे पहले क्यू के अंदर हमें ऐड कर देना है अपनी रूट नोड को, और उसके अलावा एक और चीज़ ऐड कर देंगे जो है एक नल नोड। अब एक लूप चलाना है, जब तक हमारी क्यू खाली नहीं हो जाती तब तक हम लूप चलाएंगे। While not of queue dot is empty. Queue से एक एलिमेंट को बाहर निकाल लेंगे और इस एलिमेंट को कहेंगे अपना current node. Queue dot remove कर लेंगे अपनी करंट नोड। सबसे पहले चेक करेंगे कि करंट नोड नल तो नहीं है। अगर करंट नोड हमारी नल है तो उस केस में हम क्या कर रहे होंगे, उस केस में अलग प्रॉपर्टीज चेक करेंगे, नहीं तो left sub tree right sub tree को ऐड कर रहे होंगे क्यू के अंदर। अगर करंट नोड के अंदर नल है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रिंट करवा देंगे नेक्स्ट लाइन। उसके बाद चेक कर लेंगे कि क्या हमारी क्यू खाली हो गई है, मतलब उसमें लास्ट जो नोड थी वो नल नोड ही थी क्या। अगर ऐसा है कि क्यू खाली ही हो गई है नल निकालने के बाद, तो यहाँ से तो अपना लूप को ख़त्म कर देंगे। पर अगर ऐसा नहीं है, मतलब और भी नोड्स हैं क्यू के अंदर, तो वापस से क्यू के अंदर ऐड कर देंगे अपने नल को। और अगर नल नोड नहीं है तो उस केस में प्रिंट कर देंगे अपने नोड के डेटा को। करंट नोड डॉट डेटा को हमने कर दिया प्रिंट। फिर चेक कर लेंगे कि करंट नोड का left is not equal to null. अगर नॉट नल है तो उसको क्यू में ऐड कर देंगे, queue dot add current node का लेफ्ट। सिमिलर वे में अगर हमारे करंट नोड का right is not equal to null, मतलब उसमें कोई नॉट नल डेटा स्टोर्ड है, तो queue dot add current node का राइट। एक बार हल्का सा रिकैप कर लेते हैं। यहाँ पर हमने सबसे पहले क्यू बनाई, क्यू के अंदर शुरुआत में ही रूट नोड को डाल दिया, फिर नल को डाल दिया। उसके बाद एक लूप चलाया जब तक हमारी क्यू एम्प्टी नहीं हो जाती, फिर करंट नोड को निकाला। अगर करंट नोड नल आ जाती है उस केस में नल का मतलब है नेक्स्ट लाइन, तो नेक्स्ट लाइन प्रिंट कर दी। अगर लास्ट नोड थी हमारी नल नोड, फिर तो ब्रेक कर जाएंगे लूप से, यानी सारे नोड्स को हमने प्रिंट करवा दिया लेवल ऑर्डर में। पर अगर ऐसा नहीं है तो क्यू में ऐड कर देंगे वापस से नल को, ताकि नेक्स्ट लेवल के लिए भी नेक्स्ट लाइन प्रिंट हो सके। पर नल नोड नहीं थी तो उस केस में करंट नोड के डेटा को प्रिंट करवा देंगे। फिर उसके लेफ्ट चाइल्ड को देखेंगे कि क्या वो नॉट नल है, अगर नॉट नल है तो उसको भी क्यू में ऐड कर दिया। फिर राइट चाइल्ड को देखेंगे वो नॉट नल है, उसको भी क्यू में ऐड कर दिया। इस तरीके से हम पूरा का पूरा लेवल ऑर्डर कर लेंगे। ऊपर एक और छोटी सी कंडीशन डाल देते हैं कि शुरू में ही अगर हमें नल दिया हो उस केस में क्या करें, उस केस में सिंपली हम रिटर्न कर देंगे, क्योंकि कुछ है ही नहीं प्रिंट करने लायक, हमारा ट्री जो है वो पूरा खाली है। अपने मेन फंक्शन के अंदर लेवल ऑर्डर को कॉल लगाते हैं और उसमें पास करेंगे अपनी रूट और इसको करते हैं सेव एंड रन। आउटपुट हमारे पास वही आएगा जो हमने डिस्कस किया है।
यानी फर्स्ट लेवल पे वन प्रिंट हुआ है, सेकंड लेवल पे टू और थ्री, और थर्ड लेवल पे हमारे पास प्रिंट हुए हैं फोर, फाइव एंड सिक्स।
अब हम शुरू करने वाले हैं Binary Tree के सवालों के साथ। इनमें से सबसे पहला सवाल है Count of Nodes, यानी हमें गिवन होगा एक binary tree जिसके अंदर हमें टोटल नंबर ऑफ नोड्स को कैलकुलेट करना है। अब इसका सिंपलेस्ट तरीका है रिकर्जन को यूज करके। एंड इनफैक्ट अगर हम आगे वाले सवालों में भी देखेंगे तो binary trees के जो बहुत सारे सवाल होते हैं ना, वो रिकर्जन की हेल्प से बहुत आसान हो जाते हैं और उनको रिकर्जन से ही सॉल्व करते हैं। और सबसे सिंपलेस्ट ट्रिक काफ़ी सारे सवालों को सॉल्व करने की ये होती है कि रिकर्जन में आप हर नोड के लिए अगर कोई प्रॉपर्टी कैलकुलेट करनी है, किसी सवाल में कुछ एक छोटी सी वैल्यू कैलकुलेट करनी है जो हर नोड पर जाकर कैलकुलेट होगी, तो पहले लेफ्ट सब ट्री के लिए कर लो, फिर राइट सब ट्री के लिए कर लो, फिर मेन नोड में आकर ये लेफ्ट सब ट्री की वैल्यू को यूज करो, राइट सब ट्री की पूरी क्यूमुलेटिव वैल्यू को यूज करो, और फिर यहाँ पर आकर कुछ कुछ हमारी कैलकुलेशंस हो रही होंगी। तो इस तरीके का छोटा बहुत प्रोसेस रहता है। अगर डायरेक्ट Count of Nodes की बात करें तो इसको सॉल्व करने का तरीका हमारा ये रहेगा कि हर नोड के लिए हम पहले लेफ्ट सब ट्री का काउंट निकाल लें, फिर राइट सब ट्री का काउंट निकाल लें। यानी लेफ्ट सब ट्री के अंदर कितने नंबर ऑफ नोड्स हैं और राइट सब ट्री के अंदर कितने नंबर ऑफ नोड्स हैं। ये मान लो हमारी वैल्यू एक्स हो जाएगी, ये हमारी वैल्यू वाई हो जाएगी। अब इस पूरे ट्री के अंदर कितने नो-, टोटल नोड्स हमारे पास आ जाएंगे, ये हो जाएंगे एक्स प्लस वाई, यानी ये नोड्स तो होंगे ही, ये नोड्स भी होंगे, प्लस इसमें वन ऐड करेंगे हम इस नोड के लिए। तो इस तरीके का प्रोसेस रहेगा। अब ये पूरा का पूरा काम अगर हमने सारे सब ट्रीज के लिए कर लिया तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ नोड्स आ जाएंगी। इसको हल्का सा और विजुअलाइज करके देखते हैं। मान लेते हैं ये हमारा कोई छोटा सा सब ट्री था हमारे मेन ट्री के अंदर, तो इसके लिए हमने नोड्स कैलकुलेट कर लिए। सेम वे में हमारे पास यहाँ पर कोई एक सब ट्री होगा जिसमें अपना एक लेफ्ट सब ट्री होगा, उसका लेफ्ट काउंट निकाल लेंगे, राइट सब ट्री का काउंट निकाल लेंगे, और इसका भी पर्टिकुलर आया होगा x two plus y two plus one. अब जो ऊपर वाला नोड है यानी मेन रूट नोड है हमारे ट्री का, जिसके लिए ये लेफ्ट सब ट्री है, ये राइट सब ट्री है, अब ये भी टोटल क्या रिटर्न करेगा, टोटल रिटर्न करेगा x plus y plus one as x, ये रिटर्न करेगा x two plus y two plus one as capital Y. तो यहां पर आकर टोटल काउंट जो हो जाएगा वो हो जाएगा capital X plus capital Y plus one. तो इस तरीके से हर लेवल अपना टोटल कैलकुलेट करेगा, सेम तरीके से लेफ्ट सब ट्री का निकालेगा, राइट सब ट्री का निकालेगा, उसमें वन ऐड करेगा और ऊपर वाले लेवल पे भेज देगा। फिर ऊपर वाला लेवल भी सेम काम कर रहा होगा। तो कुछ इस तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे टोटल Count of Nodes. इसको अपने ट्री पर अगर काम करके देखें तो यहाँ से हमारे पास आएगा जीरो, यहाँ से आएगा जीरो, यहाँ पर टोटल वैल्यू बन जाएगी वन, हम रिटर्न करेंगे वन को, यहाँ से भी आएगा जीरो, यहाँ से भी आएगा जीरो, यहाँ पर टोटल वैल्यू बनेगी one. Total count of nodes होंगे वन फाइव पर, तो ये भी वन रिटर्न करेगा। यहाँ से वन आया है, राइट लेफ्ट सब ट्री ने वन रिटर्न किया है, राइट सब ट्री ने वन रिटर्न किया है, प्लस अपना एक तो हो जाएगा थ्री, थ्री हम रिटर्न करेंगे। यहाँ से भी जीरो, यहाँ से भी जीरो, यहाँ पर टोटल हमारे पास हो जाएगा वन, वन हम रिटर्न करेंगे। यहाँ से थ्री को जीरो मिला होगा, यहाँ से वन मिला है, तो यहाँ पर हो जाएगा वन प्लस जीरो प्लस वन यानी टू, टू को हम रिटर्न करेंगे। लेफ्ट सब ट्री का काउंट आया हमारे पास थ्री, राइट सब ट्री का काउंट हमारे पास आया टू और अपना काउंट है वन, तो टोटल नंबर ऑफ नोड्स हमारे पास निकल कर आएंगी सिक्स। तो कुछ इस तरीके से हम अपनी टोटल नोड्स को कैलकुलेट करेंगे Binary Tree के अंदर।
सबसे पहले फंक्शन बनाएंगे public static int, return type int रखेंगे क्योंकि टोटल नंबर ऑफ नोड्स को हम कैलकुलेट करके रिटर्न करने वाले हैं। Count of Nodes, इसके अंदर पैरामीटर हमारे पास सिंगल पैरामीटर होगा हमारे ट्री की रूट। अब यहाँ पर हमें रिकर्जन वाला अपना फॉर्मूला बनाना है। रिकर्जन वाला फॉर्मूला क्या कहता था, पहले लेफ्ट सब ट्री के लिए काउंट ले आओ, फिर राइट सब ट्री के लिए काउंट ले आओ, फिर उन दोनों को ऐड करके उसमें वन को ऐड करके रिटर्न कर दो। तो वही सेम चीज हम करेंगे, int left nodes is equal to count of nodes को कॉल लगाएंगे रूट के लेफ्ट के लिए यानी लेफ्ट सब ट्री के लिए। Int right nodes is equal to count of nodes को कॉल लगाएंगे रूट के राइट के लिए यानी राइट सब ट्री के लिए, और यहां से हम रिटर्न कर देंगे हर एक लेवल पर left nodes plus right nodes plus one. और बेस केस हमारा हो जाएगा किसी भी पॉइंट पर अगर हमारी रूट जो है वो नल हो जाती है तो उस केस में क्या करना है, उस केस में रिटर्न कर देंगे जीरो, क्योंकि नल के पास काउंट जो है वो जीरो हो जाता है, कोई नोड ही नहीं है। ये पूरा का पूरा फंक्शन हमारे लिए हमारी सारे नोड्स की कैलकुलेशन लेकर आएगा। अब मेन फंक्शन के अंदर कॉल लगा दें, हमने जो ट्री बिल्ड किया था उसी सेम ट्री में हम नोड्स कैलकुलेट कर रहे हैं, तो प्रिंट कर लेंगे count of nodes for root. इसको सेव करके रन करते हैं। रन करके हमारे पास आउटपुट आया है सिक्स और सही आउटपुट है क्योंकि हमने कैलकुलेट किया था हमारे ट्री के अंदर जो टोटल काउंट ऑफ सारी की सारी नोड्स है that is six. अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करें तो होने वाली है big of N. Big of N क्यों? क्योंकि हर नोड को इस रिकर्सिव फंक्शन ने एक बार टच किया है। क्या किया, रूट के लेफ्ट में लेफ्ट में लेफ्ट में जाता रहा जब तक नल नहीं आ गया, फिर वापस आता गया, फिर राइट में गया, फिर ऊपर नोड पे आया, फिर पेरेंट की तरफ गया। तो इस तरीके से हर नोड को एक बार टच किया है, तो बिग ऑफ एन इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है।
नेक्स्ट सवाल जिसकी बात करेंगे इसका नाम है Sum of Nodes. यानी अभी हमने काउंट कैलकुलेट किया था 1 2 3 4 5 6 6। अब हम कैलकुलेट करेंगे नोड्स के अंदर जो डेटा है उस पूरे के पूरे डेटा का सम। तो इसको भी सेम वे में कैलकुलेट करेंगे। पहले क्या कर रहे थे, लेफ्ट सब ट्री का काउंट लेके आ रहे थे, फिर राइट सब ट्री का काउंट लेके आ रहे थे। इस बार हम लेफ्ट सब ट्री का सम लेकर आएंगे, लेफ्ट सब ट्री सम और राइट सब ट्री का सम लेकर आएंगे। फिर उस सम को यहां पर ले आएंगे, लेफ्ट सब ट्री के सम में ऐड कर देंगे राइट सब ट्री का सम और उसमें ऐड कर देंगे अपने डेटा की वैल्यू, यानी यहां पर 1 होगा। पर अगर हम 3 वाले सब ट्री की बात करें तो यहां से हमारे पास रिटर्न होकर आएगा 0, यहां से रिटर्न होकर आएगा 6, क्योंकि इसके सब ट्री का सम है 6। तो यहां पर 0 प्लस 6 करेंगे और उसमें ऐड कर देंगे इस डेटा की वैल्यू यानी 3 की वैल्यू, तो ये हो जाएगा टोटल ऑफ 9। सेम हम करेंगे 4 के लिए, 4 के लिए यहाँ से 0 आएगा, यहाँ से 0 आएगा, तो ये रिटर्न करेगा 4। 5 के लिए यहाँ से 0, यहाँ से 0, तो ये रिटर्न करेगा 5। 2 के लिए यहाँ पर लेफ्ट सब ट्री का सम आएगा 4, राइट सब ट्री का सम आएगा 5 और खुद का सम ऐड करेंगे तो 2, तो ये हमारे पास रिटर्न करके देगा हमें 11। अब ये 11 यहाँ पर जाएगा, ये 9 यहाँ पर जाएगा, तो 11 प्लस 9 प्लस 1 ये हो जाएगा हमारे पास टोटल सम ऑफ 21। तो वो सेम रिकर्सिव चीज हमें करनी है। क्या रिकर्सिव चीज करनी है? एक नोड है अगर, तो उसके पहले लेफ्ट सब ट्री के लिए कैलकुलेशन कर लें, फिर राइट सब ट्री के लिए कैलकुलेशन कर लें, फिर नोड पर कुछ कुछ अलग से कैलकुलेशन करनी पड़ेगी डिपेंडिंग अपॉन क्वेश्चन क्या है हमारा, और फिर वो टोटल आंसर जो आएगा उसको रिटर्न कर दो पेरेंट को, और फाइनली रूट जो रिटर्न करके देगी मेन फंक्शन को वो हमारा फाइनल आंसर होगा। और Sum of Nodes के केस में भी जब हम हर नोड पर एक बार जाएंगे तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी बिग ऑफ एन की, क्योंकि हर नोड को हमने सिंगल टाइम ट्रेवर्स किया है, इसलिए लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का ये सवाल है।
अब Count of Nodes जो है उसी के अंदर थोड़े से चेंजेस करते हैं, इसको चेंज कर देते हैं to int sum of nodes. Sum of nodes है, अगर रूट हमारी नल हुई तो उस केस में तो हमें पता ही है सम ऑफ नोड हमारा जीरो रिटर्न होकर जाएगा। अब यहाँ लेफ्ट नोड्स की जगह लिख देते हैं लेफ्ट सम हमें रिटर्न होकर आएगा सम ऑफ नोड से, जिसमें पास करेंगे अपने रूट का लेफ्ट सब ट्री, और राइट सम हमारे पास रिटर्न होकर आएगा राइट सब ट्री की हेल्प से, कॉल लगाएंगे सम ऑफ नोड्स को। यहाँ पर सम लेंगे left sum plus right sum plus हमारा जो रूट का डेटा है उसको ऐड कर देंगे। इन तीनों का सम यानी लेफ्ट सब ट्री का सम, राइट सब ट्री का सम और हमारे रूट का डेटा, ये हमारा टोटल सम हो जाएगा। इसको कर लेते हैं सेव। अब मेन फंक्शन से कॉल लगाएंगे हम सम ऑफ नोड्स को।
और इसको रन करेंगे तो आउटपुट हमारे पास आना चाहिए 21। और यहाँ पर इस कैपिटल एस को बनाने वाले हैं स्मॉल एस, तो ऐसे टाइपिंग मिस्टेक्स नहीं करनी है। और यहाँ पर आंसर हमारे पास आया 21, which is exactly right.
Next जिस सवाल की बात हम करेंगे वो है हमारा Height of Tree, यानी हमें एक ट्री की हाइट निकालनी है। हाइट के बारे में पहले भी शायद हमने पढ़ा होगा। ट्री के अंदर हाइट का मतलब होता है कि रूट से हम अपने डीपेस्ट लीफ तक जब जा रहे होंगे तो बीच का जो डिस्टेंस होगा, इस डिस्टेंस को हम हाइट कह देते हैं। जैसे अपने इस ट्री के अंदर एनालाइज करें तो रूट हमारा कौन से लेवल पर है, लेवल 1 पर, और लीफ, डीपेस्ट लीफ हमारा 4 भी डीपेस्ट है, 5 भी डीपेस्ट है, 6 भी डीपेस्ट है। ये सारे कौन से लेवल पर है, लेवल 3 पर। तो डीपेस्ट लीफ का, रूट से डीपेस्ट लीफ का जो लेवल हो गया that is equal to our height. तो यहाँ पर इस ट्री के केस में हमारे पास हाइट आ जाएगी हमारे ट्री की इक्वल टू 3। अगर एक और हम सैम्पल एग्जाम्पल ले किसी और ट्री का, मान लीजिए हमारे पास ये ट्री है जिसके अंदर कुछ इस तरीके से हमारी नोड्स हैं। अब यहाँ पर अगर हमें हाइट निकालनी हो तो वो क्या होगी, 1 2 3 4 एंड 5। तो फिफ्थ लेवल पर हमारी डीपेस्ट नोड जो है, डीपेस्ट लीफ, वो आ रहे होगा, तो हमारी हाइट हो जाएगी इस ट्री की 5। अब इसको कैलकुलेट करेंगे हम रिकर्सिव तरीके से, जिस तरीके से हमने पहले वाले जो सम और Count of Nodes है उनको कैलकुलेट किया है। कैलकुलेट करने का सिंपल तरीका ये होगा कि अपने लेफ्ट सब ट्री की हाइट निकाल लो और फिर अपने राइट सब ट्री की हाइट निकाल लो। यानी यहाँ से लेफ्ट सब ट्री की जो भी हाइट आती है, लेफ्ट हाइट और अपनी राइट हाइट निकाल लो, फिर देख लो दोनों में मैक्सिमम क्या है। अब जिस ट्री का हमने अभी एग्जाम्पल लिया, इस ट्री की अगर हम बात करें तो इसके अंदर रूट के पास जब लेफ्ट हाइट आई होगी तो वो यहाँ से आई होगी, which was equal to 1 2 3 4, तो लेफ्ट हाइट 4 आई होगी, और राइट हाइट अगर आई होगी तो वो आई होगी हमारे पास 1। अब 4 और 1 में से कौन सा ग्रेटर है, हमारे पास ऑब्वियसली 4 ग्रेटर है, तो जो भी मैक्सिमम है लेफ्ट हाइट या राइट हाइट में से जो भी बड़ा है वो हमारी टोटल हाइट हमें देगा। तो दोनों हाइट्स में से 4 बड़ा है तो 4 को हम ले लेंगे, प्लस उसमें ऐड कर देंगे हम 1 अपनी हाइट के लिए, यानी इस रूट की हाइट के लिए। और ये सेम चीज हमें हर लेवल पर रेप्लिकेट करनी है। इसका कोड लिखकर देखते हैं और ये प्रॉब्लम हमें बहुत आसानी से समझ में आ रही होगी।
फंक्शन बनाते हैं पब्लिक स्टैटिक इंट हाइट, इसके अंदर पास करेंगे हमारी नोड रूट। अब सेम चीज करने वाले हैं, सबसे पहले कैलकुलेट कर लेंगे लेफ्ट हाइट। लेफ्ट हाइट के लिए कॉल लगाएंगे दोबारा हाइट को, और उसमें पास करेंगे रूट का लेफ्ट। फिर कैलकुलेट करेंगे अपनी राइट हाइट। राइट हाइट के लिए कॉल लगाएंगे रूट के राइट को, यानी राइट सब ट्री को। फिर कैलकुलेट कर लेंगे लेफ्ट हाइट में से बड़ा है या राइट हाइट हमारी बड़ी है, तो वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, यहाँ पर हमें माई हाइट अगर निकालनी हो तो वो होगा maximum of math dot max of हमारी लेफ्ट हाइट और राइट हाइट प्लस वन। तो इन दोनों का हमने मैक्स निकाल लिया और उसमें हमने ऐड कर दी अपनी वैल्यू और निकल गई है हमारे लिए हमारी हाइट। तो अपनी जो हाइट आएगी उसको रिटर्न कर देंगे फंक्शन से। और इसमें बेस केस हमारे पास क्या होगा, बेस केस ये होगा कि रूट अगर किसी भी पॉइंट पर नल हो जाती है, मतलब लीफ नोड पर पहुंच गए या एक ऐसे ट्री में है जहां पर कुछ भी नोड नहीं है, वो खाली ट्री है, तो उस केस में वहां से रिटर्न कर देंगे हम जीरो, क्योंकि लीफ पर अगर पहुंच गए और फिर लीफ के भी नल की अगर हाइट कैलकुलेट कर रहे हैं तो that is equal to zero. इसको सेव कर लेते हैं। मेन फंक्शन के अंदर अब कॉल लगाएंगे Sum of Nodes की जगह अपने हाइट फंक्शन को, height of this tree calculate करेंगे। तो हमें ऑलरेडी पता है आनी चाहिए थ्री, देख लेते हैं क्या आंसर आएगा। हाइट हमारे पास जो आई है अपने ट्री की that is equal to three. अब इस क्वेश्चन में भी, इस सवाल में भी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो लीनियर है, यानी बिग ऑफ एन है, क्योंकि हर ट्री की नोड को हम एक बार ट्रेवर्स कर रहे होंगे।
अब नेक्स्ट सवाल जिसकी बात करेंगे इसका नाम है diameter of a tree. Diameter of a tree को इस तरीके से डिफाइन किया जाता है, number of nodes in the longest path between any two nodes. यानी ट्री के किन्हीं भी अगर दो नोड्स को निकाल लें और उनके बीच के पाथ को अगर देखें तो उसमें सबसे ज़्यादा नोड्स जिस भी पाथ में होंगे ना वो हमारे ट्री की डायमीटर होगी। इसको डायग्राम से समझेंगे, ये सवाल ऑलरेडी एडोबी, स्नैपडील जैसी कंपनीज में पूछा जा चुका है। अब यहाँ पर हम दो केसेस लेंगे। अब यहाँ पर केस वन लेते हैं। केस वन में हमारी जो डायमीटर है वो हमारे रूट के थ्रू जाएगी, यानी रूट को क्रॉस करते हुए जाएगी। इसके अंदर एग्जाम्पल कुछ ऐसा होगा कि ये हमारा एक सैम्पल ट्री है। इसके अंदर अगर हम अपने ट्री की डायमीटर निकालें तो वो होगी ये नोड, ये नोड, ये नोड, ये नोड, ये नोड, क्योंकि पाथ हमारा क्या होगा, ये हमारा लॉन्गेस्ट पाथ है। इस नोड और इस नोड के बीच का जो पाथ है वो लॉन्गेस्ट है। अब ये लेफ्ट वाली नोड की जगह हम ये नोड भी ले सकते थे और इस पाथ को भी कैलकुलेट कर सकते थे, ये भी हमारा लॉन्गेस्ट पाथ है, पर किन्हीं भी और दो नोड्स के बीच में लॉन्गेस्ट पाथ नहीं है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा हमारे पास that is going to be five.
क्योंकि one two three four five nodes हमारे पास हैं जो हमारे डायमीटर के अंदर लाई करती हैं। तो ये हो गया रूट के थ्रू हमारी नोड, तो ये हो गया रूट के थ्रू हमारी डायमीटर का जाना। रूट के थ्रू किस तरीके से गई, ये हमारे ट्री की रूट है और हमारा जो लॉन्गेस्ट पाथ है वो इसके थ्रू होकर जा रहा है। इस भी नोड से अगर निकालते तो यहाँ से ये लॉन्गेस्ट पाथ भी हमारी रूट के थ्रू होकर जाता, पर इसके अलावा और कोई पाथ नहीं है जो इस पाथ से लंबा होता। अब एक सेकंड केस भी आता है हमारे पास। केस नंबर टू हमारा ये कहता है कि हमारी जो डायमीटर है that does not pass through the root, root के थ्रू होकर नहीं जाती। इसमें नॉट बहुत बड़ी चीज है, रूट के थ्रू होकर हमारी डायमीटर नहीं जाएगी। इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, मान लीजिए ये है हमारा ट्री जिसके अंदर ये कुछ हमारी नोड्स हैं। अब इसमें बात करें तो लॉन्गेस्ट पाथ क्या होगा, लॉन्गेस्ट पाथ हमारा होगा इन नोड्स का कॉम्बिनेशन। कितनी नोड्स हो गई है, one two three four five six seven. तो सेवन नोड्स का जो ये पाथ है ये हमारा डायमीटर होगा ट्री का। इसमें रूट को इसलिए नहीं लिया क्योंकि रूट के थ्रू अगर इस पाथ को कैलकुलेट करते तो इसमें आ जाती सिक्स नोड्स, रूट के थ्रू अगर इस पाथ को कैलकुलेट करते इसमें आ जाती फोर नोड्स, अगर इस पाथ को कैलकुलेट किया है तो इसमें हमारे पास आ गई है हमारी टोटल सेवन नोड्स। तो ये हमारा लॉन्गेस्ट पाथ है, डायमीटर है, और ये रूट के थ्रू होकर नहीं जा रहा। तो इस तरीके से दो केसेस हो सकते हैं, या तो डायमीटर रूट के थ्रू होकर जाएगा या डायमीटर रूट के थ्रू होकर नहीं जाएगा। अब इसमें दो अप्रोचेस रहेंगी हमारी सॉल्व करने की सवाल को। सबसे पहली अप्रोच होगी एन स्क्वायर टाइम की। एन स्क्वायर टाइम यानी हम इसको क्वाड्रेटिक टाइम में सॉल्व करने वाले हैं और उसके बाद देखेंगे कि इस अप्रोच को कैसे और ज़्यादा ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। अब हर नोड के लिए अपने ट्री में हर नोड के लिए तीन केसेस हो सकते हैं। या तो हमारी जो डायमीटर है वो हमारे लेफ्ट सब ट्री में ही कहीं पर लाई करे, जैसे अभी हमने केस देखा कि यहाँ पर बहुत सारी ऐसी ऐसी नोड्स होंगी और हमारी जो डायमीटर है इन्हीं नोड्स के थ्रू फॉर्म होकर हमें मिल जाएगी और रूट के थ्रू नहीं जाएगी। ये हो गया हमारा केस वन। तो डायमीटर वन अगर हम देखें तो वो होगी हमारे लेफ्ट सब ट्री के अंदर। उसके अलावा एक और केस हो सकता है कि हमारी जो डायमीटर है ना हमारे राइट सब ट्री के अंदर लाई करे, तो यहाँ पर कोई ऐसा सब ट्री बन सकता है जिसके अंदर काफ़ी सारी नोड्स हैं और उन्हीं के थ्रू हमारी जो डायमीटर है वो क्रॉस कर करके फॉर्म हो रही है, जिसमें रूट की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया हमारा केस थ्रू जिसमें हमारी जो डायमीटर है वो हमारे राइट सब ट्री के थ्रू जा रही है। तो डायमीटर वन हो गई लेफ्ट सब ट्री की, डायमीटर टू हो गई हमारे जो राइट सब ट्री के अंदर लार्जेस्ट डायमीटर है।
उसके अलावा एक और केस जाता है डायमीटर थ्री का। ये तीसरा केस क्या कहता है कि यहाँ की मैक्सिमम आप हाइट निकाल लो, लेफ्ट सब ट्री की maximum height, left sub tree की मैक्सिमम हाइट यानी लीफ तक, और राइट सब ट्री की मैक्सिमम हाइट निकाल लो। तो ये लेफ्ट सब ट्री की हाइट हो गई, ये राइट सब ट्री की हाइट हो गई, यहाँ पर भी लीफ तक हम आए हैं, उसमें ऐड कर दो वन को, तो ये क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी हमारी एक ऐसी डायमीटर जो हमारी इस रूट नोड के थ्रू जाती हो। तो यहाँ पर डायमीटर थ्री हमारे पास आएगी, left height plus right height plus one. तो ये तीन केसेस हमारे पास आएंगे। इन तीनों केसेस में सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे लेफ्ट सब ट्री में लार्जेस्ट डायमीटर, फिर राइट सब ट्री में लार्जेस्ट डायमीटर, फिर तीसरी डायमीटर जो होगी left height plus right height plus one, और इन तीनों का जो मैक्सिमम निकल कर आएगा वो बनेगी हमारे एक्चुअल ट्री की डायमीटर। अब इसको अपने सवाल के अंदर करके देखते हैं। हर किसी नोड के लिए हमारे पास तीन केसेस आएंगे। इस नोड की अगर बात करें तो यहाँ लेफ्ट सब ट्री में maximum diameter zero, right sub tree में मैक्सिमम डायमीटर जीरो, और left height, left height plus right height plus one हमारे पास हो जाएगा वन। तो ये इन तीनों में से लार्जेस्ट वैल्यू होगी हमारे पास वन, तो वन को हम सिंपली यहाँ से कर देंगे रिटर्न। अब इस नोड के लिए कैलकुलेट करें तो लेफ्ट सब ट्री में मैक्सिमम डायमीटर हो गई जीरो, राइट सब ट्री में मैक्सिमम डायमीटर जीरो, और हमारे पास जो left height plus right height plus one होगा that is going to be equal to one. तो यहाँ पर भी वन हमारे पास लार्जेस्ट वैल्यू आ गई और इसी वन को हम कर देंगे रिटर्न। अब टू के लिए कैलकुलेट करते हैं। टू के लिए लेफ्ट सब ट्री ने जो अपनी मैक्सिमम डायमीटर दी है वो है वन, राइट सब ट्री ने जो मैक्सिमम डायमीटर दी है वो भी है वन, और left height plus right height plus one क्या है, लेफ्ट हाइट है वन, राइट हाइट है वन, और खुद में वन को ऐड कर दिया तो हो गया थ्री। तो हमारे पास यहाँ पर जो मैक्सिमम डायमीटर आ गई वो हो गई है थ्री। तो टू क्या करेगा, ऊपर वाले लेवल को तीन रिटर्न करेगा। सिमिलर वे में सिक्स रिटर्न करेगा वन और थ्री रिटर्न करेगा टू, जिसमें थ्री और सिक्स होंगे हमारे डायमीटर वाले पाथ में। अब वन के पास, अब बात करते हैं अपने लिए हमारी नोड वन के। तो वन के केस में क्या होगा, हमारी जो लेफ्ट सब ट्री से मैक्सिमम डायमीटर रिटर्न होकर आई वो ये तीन है, तो तीन यहाँ पर लिख देंगे। राइट सब ट्री से जो मैक्सिमम डायमीटर रिटर्न होकर आई वो ये दो है, तो यहाँ पर दो लिख देंगे। और लेफ्ट सब ट्री की हाइट मैक्सिमम क्या रिटर्न होकर आई टू, राइट सब ट्री की रिटर्न होकर आई टू, और उसमें वन को अपने रूट नोड को ऐड कर दिया तो हमारे पास आंसर में आया two plus two plus one is equal to five. तो यहाँ पर जो डायमीटर हो जाएगी वो आएगी हमारे पास फाइव, और उसे हम ड्रॉ भी कर सकते हैं अपनी ट्री के ऊपर। किस तरीके से ड्रॉ करेंगे, यहां से अगर हम कैलकुलेट करें यहां तक, फिर यहां, फिर यहां, तो one two three four five is the diameter of this tree, और यहां पर जो डायमीटर है वो रूट के थ्रू जा रही है, यानी रूट को क्रॉस करके जा रही है। अब इस पूरी Approach 1 के लिए कोड लिखकर देखते हैं।
कोड में सबसे पहले बनाएंगे एक function public static int diameter, डायमीटर के अंदर पास करेंगे नोड रूट। अब इसमें सबसे पहले हमें क्या करना है, तीन चीजें कैलकुलेट करनी है हर नोड के लिए। लेफ्ट सब ट्री से मैक्सिमम डायमीटर क्या ला सकते हैं और राइट सब ट्री से मैक्सिमम डायमीटर क्या ला सकते हैं। तो सबसे पहले डायमीटर वन को कैलकुलेट करेंगे, diameter of root dot left. उसके बाद कैलकुलेट करेंगे diameter two is equal to diameter of root dot right. अब तीसरी जो डायमीटर होगी उसको कैलकुलेट करने के लिए क्या करना है, लेफ्ट सब ट्री की maximum height, right sub tree की मैक्सिमम हाइट प्लस वन। अब हाइट कैलकुलेशन के लिए हमने ऑलरेडी ऊपर एक फंक्शन बनाया था हाइट, इसी फंक्शन को दोबारा यूज करेंगे। यहां पर लेकर आएंगे height of root dot left plus height of root dot right plus one, और डायमीटर बन जाएगी हमारी maximum of math dot max of हमारी diameter three and math dot maximum of diameter one and diameter two. अब इन तीनों में से जो मैक्सिमम होगी वो ये लाइन हमें रिटर्न करके दे देगी एज आर डायमीटर। इसमें बेस केस हमारे पास ये होगा, रूट अगर किसी भी पॉइंट पर नल हो जाती है तो वहां पर हमारी जो डायमीटर की लेंथ होगी वो होगी जीरो, तो रिटर्न कर देंगे जीरो को। अब इस पूरे के पूरे फंक्शन की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो एन स्क्वायर कैसे आई? हर नोड को हमने टच जरूर किया डायमीटर को कैलकुलेट करने के लिए, तो हर नोड पर जाने का जो लीनियर टाइम है वो तो हमने लिया ही बिग ऑफ एन, पर हर बार हर नोड के लिए जब हमने हाइट दोबारा से कैलकुलेट करी तो हमारे पास हर नोड का एन टाइम एडिशनल और जुड़ गया। अब एन नोड्स के लिए एन टाइम बार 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 लिया जा रहा है तो n into n n square हो जाएगा। इसीलिए इस फंक्शन की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो है बिग ऑफ एन स्क्वायर। अब इस फंक्शन को रन करते हैं, अपने मेन फंक्शन से कॉल लगाकर डायमीटर को कॉल लगाएंगे रूट के लिए। रन किया तो हमारे पास डायमीटर में आउटपुट आया है फाइव। अब ये फंक्शन जो है ना, इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एन स्क्वायर है, तो ये थोड़ा सा हमारा ऑप्टिमाइज्ड फंक्शन नहीं है। इसमें हम और ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं और इसको लीनियर टाइम तक लेकर आ सकते हैं।
तो फंक्शन को लीनियर टाइम तक लाने में हम अपनी अप्रोच टू यूज करेंगे, जिसमें big of N time complexity हमारे पास आएगी। यहाँ पर हमने एक बड़ी गलती की पीछे वाली अप्रोच में, वो ये किया कि डायामीटर जब कैलकुलेट कर रहे थे ना, तब साथ के साथ हाइट को कैलकुलेट नहीं किया। हाइट को कैलकुलेट करने के लिए अलग से फंक्शन कॉल लगाई। पर कितना हमें मजा आ जाता और कितना सिंपल हो जाता काम अगर हम डायामीटर के साथ अपनी हाइट को भी कैलकुलेट कर लेते, उसके लिए अलग फंक्शन हमें लिखना ही ना पड़ता। तो वो सेम अप्रोच हम यहाँ पर फॉलो करने वाले हैं। हम क्या करेंगे, एक स्ट्रक्चर बना देंगे, एक अलग से क्लास बना देंगे जिसके अंदर दो इंफॉर्मेशन स्टोर करेंगे हर नोड के लिए। पहली इंफॉर्मेशन होगी हमारी हाइट और दूसरी इंफॉर्मेशन होगी हमारी डायमीटर। अब हर नोड के लिए हाइट और डायमीटर स्टोर करना है, हाइट और डायमीटर स्टोर करना है, हाइट और डायमीटर स्टोर करना है। किस तरीके से स्टोर करना है, शुरुआत करते हैं नीचे वाली नोड्स के लिए। यहाँ से हाइट आएगी जीरो, डायमीटर आएगी जीरो, यहाँ से नल नोड के लिए हाइट जीरो, डायमीटर जीरो। तो फोर के लिए हाइट और डायमीटर स्टोर करेंगे तो क्या आएगी, फोर के लिए हाइट आएगी हमारे पास वन और डायमीटर भी आएगी वन। ये जो सेकंड डायमीटर हम कैलकुलेट कर रहे हैं ना, ये वाला, इसके लिए वही तीन चीजों का डायमीटर वन, डायमीटर टू और डायमीटर थ्री, इनकी कैलकुलेशन वाली अप्रोच लगानी है। और हाइट तो हमें ऑलरेडी पता है कि अगर लेफ्ट सब ट्री ने हमें अपनी हाइट दे दी है, यानी ये वाली वैल्यू दे दी है, और राइट सब ट्री ने हमें अपनी हाइट दे दी है, यानी ये वाली वैल्यू दे दी है, तो उन दोनों का हम मैक्सिमम निकालेंगे और उसमें वन को ऐड कर देंगे। हाइट को निकालने का तरीका भी पता है। तो यहाँ पर हर नोड पर हम दोनों फॉर्मूले लगा रहे होंगे। अब सेम चीज करेंगे फाइव के लिए। फाइव के लिए हाइट जो होगी वो आ जाएगी वन, डायमीटर भी आ जाएगी वन। इस डायमीटर को वही डायमीटर वन, टू और थ्री से हमने कैलकुलेट किया है। अब टू की अगर बात करें तो टू के लिए क्या होगा, हाइट हमारी आ जाएगी टू और डायमीटर हमारी आ जाएगी थ्री। ये जो टू हाइट है ये हमने कैलकुलेट की है लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री का मैक्सिमम प्लस वन से, और ये जो डायमीटर है ये हमने कैलकुलेट की है डायमीटर वन, डायमीटर टू और डायमीटर थ्री का मैक्सिमम निकाल कर। तो इस तरीके से दोनों वैल्यूज पेयर में निकालनी है और ऊपर ऊपर वाले लेवल तक देते जाना है। इस तरीके से डायमीटर और हाइट जब हम एक साथ कैलकुलेट करेंगे तो time complexity big O of N हमारे पास आ रही होगी। इसका कोड लिखकर देखेंगे तो ज्यादा आसानी से चीजें समझ में आएंगी।
Approach 2 के लिए एक और अलग से फंक्शन बना लेते हैं, पब्लिक स्टैटिक इंट, या रिटर्न टाइप लिखने से पहले एक क्लास बना लेते हैं, स्टैटिक क्लास, इसको दे देते हैं ट्री इंफॉर्मेशन नाम, ट्री इन्फो इसका नाम है। इसके अंदर स्टोर करवा रहे होंगे अपनी हाइट और स्टोर करवाएंगे अपनी डायमीटर। अब इसका अपना एक कंस्ट्रक्टर होगा जिसके अंदर आएगी हमारे पास हाइट और diameter. This dot height is equal to height, this dot diameter is equal to diameter. अब ये जो फंक्शन होगा ना, पहले इंट रिटर्न कर रहा था, इस बार ट्री इंफॉर्मेशन रिटर्न करेगा। ट्री इंफॉर्मेशन क्यों? क्योंकि हर नोड को अपनी हाइट और डायमीटर साथ में रिटर्न करनी है, दो रिटर्न टाइप्स तो नहीं हो सकते, इसीलिए दोनों को एक साथ इस क्लास के ऑब्जेक्ट के थ्रू हम भेज रहे होंगे। ट्री इंफॉर्मेशन नाम इसका देंगे डायमीटर टू, इसके अंदर पैरामीटर हमारे पास आएगी हमारी रूट नोड। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले लेफ्ट सब ट्री की इंफॉर्मेशन ले आओ, लेफ्ट सब ट्री की हाइट और डायमीटर ले आओ, फिर राइट सब ट्री की ट्री इंफॉर्मेशन ले आओ। तो ट्री इन्फो लेफ्ट
is equal to diameter two of root dot left. उसके बाद tree info right is equal to diameter two of root dot right. ये आ गई लेफ्ट सब ट्री की इंफॉर्मेशन, ये आ गई राइट सब ट्री की इंफॉर्मेशन। अब हमें कुछ वैल्यूज निकालनी है। सबसे पहले माई हाइट निकालते हैं, int my height. My height कैसे निकलेगा? लेफ्ट सब ट्री की हाइट, राइट सब ट्री की हाइट दोनों का मैक्सिमम प्लस वन। तो math dot maximum of left sub tree की हाइट कहां से आएगी? इस इंफॉर्मेशन से, यानी लेफ्ट डॉट हाइट और राइट डॉट हाइट का मैक्सिमम प्लस वन। इसके बाद निकाल लेते हैं अपनी डायमीटर वन। डायमीटर वन क्या होती थी? लेफ्ट सब ट्री की मैक्सिमम डायमीटर, तो वो हो जाएगी लेफ्ट डॉट डायमीटर। फिर निकाल लेंगे diameter two which is right dot diameter. फिर निकाल लेंगे डायमीटर थ्री। डायमीटर थ्री क्या होती थी? लेफ्ट सब ट्री की height plus right sub tree की हाइट प्लस वन, तो वो हो जाएगी हमारे पास left dot height plus right dot height plus one. और माई डायमीटर क्या हो जाएगी अब की बार? माई डायमीटर हमारे पास हो जाएगी math dot max of math dot max of diameter one, diameter two and diameter three. तो यहां पर हमने क्या किया, एक रिकैप ले लेते हैं। Left sub tree right sub tree की पूरी इंफॉर्मेशन निकाली, उसके बाद अपनी हाइट निकाली। कैसे? लेफ्ट सब ट्री की हाइट, राइट सब ट्री की हाइट दोनों का मैक्सिमम प्लस वन। फिर डायमीटर वन निकाली जो कि है लेफ्ट सब ट्री की डायमीटर, डायमीटर टू निकाली जो है राइट सब ट्री की डायमीटर, डायमीटर थ्री निकाली जो है लेफ्ट सब ट्री की हाइट प्लस राइट सब ट्री की हाइट प्लस वन। अब माई डायमीटर में तीनों का मैक्सिमम हमने ले लिया। अब इसके लिए भी, इस नोड के लिए भी हम ट्री इंफॉर्मेशन बना लेते हैं। तो ट्री इन्फो, इसको नाम दे देते हैं my info is equal to new tree info, जिसमें पास कर देंगे अपनी हाइट और अपनी डायमीटर, और यहां से रिटर्न कर देंगे हम अपनी इंफॉर्मेशन को। अब बेस केस इसमें क्या होगा? बेस केस ये होगा कि रूट अगर हमारी नल हो जाती है किसी भी पॉइंट पर, तो हमें रिटर्न तो ट्री इन्फो करना पड़ेगा, लेकिन ट्री इन्फो में हाइट भी जीरो होगी और डायमीटर भी जीरो होगी। तो ये हो गया हमारा बेस केस। अब इस फंक्शन में ध्यान से देखें तो हाइट के लिए हमने दूसरे फंक्शन को कॉल नहीं लगाई, साथ के साथ हमने हाइट कैलकुलेट कर ली, साथ के साथ हमने डायमीटर कैलकुलेट कर ली, इसीलिए इस फंक्शन की लीनियर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है। इसको सेव कर लेते हैं, मेन फंक्शन से कॉल लगाएंगे डायमीटर टू को, आंसर हमारे पास आना चाहिए फाइव।
यहाँ पर एरर आएगा क्योंकि हमने डायमीटर टू को कॉल लगाने के बाद डॉट डायमीटर को प्रिंट करवाना है, क्योंकि यहाँ से हमारे पास ट्री इंफॉर्मेशन की एक रूट रिटर्न, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास ट्री इंफॉर्मेशन की एक ऑब्जेक्ट रिटर्न होकर आएगी जिसकी हम डायमीटर प्रिंट करवाएंगे। यहाँ पर अब एक चीज भूल गई, यहाँ से हमें रिटर्न करना है अपने ट्री इंफॉर्मेशन को। यहाँ रिटर्न स्टेटमेंट नहीं लगाई तो फिर एरर आ रहा होगा। इसको दोबारा कर लेते हैं रन। आउटपुट हमारे पास आया है five, which is the diameter of our given tree. अब एक और इंटरेस्टिंग सवाल की बात करते हैं। ये सवाल है सब ट्री ऑफ अनदर ट्री। ये सवाल माइक्रोसॉफ्ट, फेसबुक, अमेजॉन जैसी कंपनीज में पूछा हुआ है। अब इस सवाल में हमें क्या दिया जाता है, हमें एक सैंपल ट्री दिया होगा और हमें जानना है कि वो बड़े वाले ट्री का एक सब ट्री है या नहीं है। जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए हमें दिया है सैंपल ट्री ये, जिसमें हमारे पास नोड्स हैं वन टू थ्री। अब इसके अलावा हमें एक बड़ा ट्री कोई गिवन है जिसमें काफी सारे नोड्स हैं और इसमें कुछ कुछ वैल्यूज हमारे पास पहले से हैं one two three four five six seven eight and nine. हमारा काम है कि हम देखें कि क्या ये पूरा का पूरा जो ट्री है वो इस बड़े वाले ट्री के किसी सब ट्री का पार्ट है। जैसे अगर इस ट्री का एग्जाम्पल ले तो इसमें ये ट्री यहां पर लाई करता है वन टू एंड थ्री। अब इसको चेक करने की सिंपल टेक्निक ये रहेगी कि सबसे पहले हर नोड के साथ कंपेयर कर लो। इस रूट नोड को इस रूट के साथ कंपेयर करो, क्या मैच हो रहा है? अगर मैच हो रहा है तो वहां से लेफ्ट को कंपेयर करना शुरू करो, राइट को कंपेयर करना शुरू करो। अगर मैच नहीं हो रहा तो फिर लेफ्ट से कंपेयर करना शुरू करो। सेवन के साथ मैच हो रहा है, सेवन के साथ भी मैच नहीं हो रहा, फिर एट के साथ कंपेयर करेंगे, एट के साथ मैच हो रहा है, एट के साथ भी मैच नहीं हो रहा, फिर वन के साथ कंपेयर करेंगे। किस तरीके की अप्रोच रही? पहले रूट के साथ मैच कर लो, फिर उसके लेफ्ट सब ट्री में रूट के साथ मैच कर लो। लेफ्ट सब ट्री की रूट के साथ मैच भी नहीं हुआ तो उसके भी लेफ्ट सब ट्री की रूट, उसके साथ भी मैच नहीं हुआ तो आगे रूट है तो उसके साथ मैच करो, नहीं तो अब हम इस रूट से बढ़ जाएंगे अपने राइट सब ट्री की रूट पर। यहां पर आकर हमें पहला मैच मिलता है, यानी ये वन इस वन के साथ मैच हो गया है। अब हमें दोनों के पूरे के पूरे सब ट्रीज को मैच करना है, यानी अब वन के लेफ्ट सब ट्री पे जाएंगे और इसमें भी लेफ्ट सब ट्री पे जाएंगे, टू टू के साथ मैच कर रहा है। फिर वन के राइट सब ट्री के साथ जाएंगे, यहां से यहां पर जाएंगे, ये थ्री थ्री के साथ मैच कर रहा है। अगर यहाँ पर थ्री नहीं होता, यानी यहाँ पर थ्री की जगह हमारे पास गिवन होता कोई वैल्यू एट, तो फिर ये एट इस थ्री के साथ मैच नहीं होता। उस केस में क्या करते हम वापस जाते और उस केस में हमें इस सब ट्री का कोई मैच नहीं मिलता अपने मेन ट्री के अंदर। ये हो गया हमारा सब ट्री और ये हो गया हमारा मेन ट्री।
तो क्या अप्रोच रहेगी, हम रूट को सबसे पहले मैच करेंगे। रूट अगर मैच नहीं होती तो लेफ्ट सब ट्री की तरफ जाकर मैच करने की कोशिश करेंगे, राइट सब ट्री की तरफ जाकर मैच करने की कोशिश करेंगे। जहां पर भी हमें मैच मिल रहा है वहां पर फिर सब ट्रीज की तरफ जाएंगे। जैसे ही हमारे पास ये रूट मैच हो गई वैसे ही फिर सब ट्रीज को मैच करना शुरू करेंगे। इसका कोड लिखकर हम देखेंगे, कोड लिखकर हमें काफी इंट्यूटिवली समझ में आएगा कि इस प्रॉब्लम को एक्चुअली सॉल्व कैसे करना है। तो ये आसान सा सवाल हम करने वाले हैं। इसमें इस सब ट्री हमारे पास फंक्शन गिवन है, बूलियन हमें रिटर्न करना है। बूलियन यानी अगर मैच कर रहा है, मतलब सब ट्री मेन ट्री के अंदर एग्जिस्ट करता है तो रिटर्न करेंगे ट्रू, नहीं तो रिटर्न करने वाले हैं फॉल्स। इसके अंदर दो पैरामीटर्स हमें दिए हैं, अपने मेन ट्री की हमें रूट दिए और अपने सब ट्री की हमें रूट दिए। तो अब इसमें सबसे पहली चीज जो हम चेक करेंगे कि क्या हमें जो सब ट्री की रूट दे रखी है वो नल है। अगर ये वाली सब रूट हमारी नल आ जाती है तो उस केस में हमेशा मैच एग्जिस्ट करेगा। क्यों? क्योंकि नल जो नोड होती है वो तो हर ट्री के अंदर होती है। तो यहाँ पर सबसे पहली कंडीशन तो यही लिख देंगे कि अगर सब रूट हमारे पास नल आ जाएगी तो उस केस में रिटर्न कर देंगे ट्रू। दूसरा केस हम लेकर आते हैं वो केस जिसमें हमारी रूट जो है वो नल है। अगर रूट नल है यानी ट्री खाली है, उस केस में तो कभी मैच आएगा ही नहीं, तो उस केस में डायरेक्टली रिटर्न कर देंगे हम फॉल्स को। If root equal to equal to null, तो यहां से रिटर्न कर देंगे फॉल्स। अब आप उसमें पूछ सकते हैं कि दीदी वो वाला केस का क्या हुआ जिसमें मेन ट्री भी नल है और हमारा जो सब ट्री है वो भी नल है। तो उस केस को already sub root is equal to null ने कवर कर लिया। पहले तो सब रूट को ही चेक करेंगे ना, वो नल है तो हमेशा ट्रू है, तो दोनों नल होने वाला केस भी इस वाले बेस केस में कवर हो चुका है। रूट नल होने वाला केस और सब रूट not null होने वाला केस यहां पर कवर हो चुका है। अब देखेंगे कि अगर ऐसा केस आता है जिसमें हमारा रूट का डेटा, ये यहाँ पर वैल्यू होने वाली है, रूट की जो वैल्यू है यहाँ पर हमें पैरामीटर्स दिए हुए हैं, रूट की जो वैल्यू है वो सब रूट की वैल्यू के साथ मैच करती है, एक ऐसा केस होगा। नहीं तो एक दूसरा केस होगा जिसमें मैच नहीं करेगी। जिसमें मैच कर गई रूट्स की वैल्यू, उसमें क्या करना है, उसमें अब left sub tree right sub tree की वैल्यू को देखना है कि वो मैच कर रही है या नहीं। उनको मैच करवाने के लिए एक और अलग से फंक्शन बना देते हैं, उस फंक्शन का नाम हम देते हैं is identical. Public boolean is identical. Is identical में देखेंगे कि सब रूट जो है वो वाला ट्री आइडेंटिकल है क्या जहां पर रूट मैच हुई है मेन ट्री में। इसमें दो पैरामीटर्स पास करेंगे, अपनी रूट और वही अपनी सब रूट।
अब यहाँ से रिटर्न कर देंगे। अब अगर हमारा इज आइडेंटिकल फंक्शन जो है उसको हम कॉल लगाएं, उसमें पास कर दें अपनी रूट और सब रूट, और वो हमें रिटर्न करके दे दे ट्रू, तो यहाँ से भी हम रिटर्न कर देंगे ट्रू को। अगर फॉल्स रिटर्न करता है तो फिर तो हम लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री में चेक करेंगे, फिर फॉल्स डायरेक्टली रिटर्न नहीं करेंगे, पहले चेक करेंगे। पर ट्रू अगर रिटर्न कर दिया तो उसको डायरेक्टली रिटर्न करने वाले हैं। इस आइडेंटिकल को कंप्लीट करने से पहले अपने इस सब ट्री को कंप्लीट कर ले रहे हैं। और चौथा केस वो आएगा जिसमें रूट्स मैच नहीं हो रही, रूट्स मैच नहीं हो रही तो फिर लेफ्ट सब ट्री की तरफ देखेंगे वहां पर मैच हो रही है क्या, तो इस सब ट्री को कॉल लगाएंगे जिसमें पास करेंगे रूट का लेफ्ट और अपना सब रूट, और और अगर वहां पर भी नहीं हो रहा तो फिर अपने राइट की तरफ देखेंगे रूट डॉट राइट में और पास करेंगे सब रूट को। तो अगर रूट्स मैच नहीं हुई तो फिर left sub tree right sub tree में देखेंगे और वहां से रिटर्न करवाएंगे ट्रू या फॉल्स। तो यहाँ पर लेफ्ट सब ट्री में चेक कर लिया, यहाँ पर राइट सब ट्री में चेक कर लिया, दोनों में से कोई भी अगर ट्रू आया तो रिटर्न होगा ट्रू, नहीं तो रिटर्न होगा फॉल्स। तो अब इस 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 आइडेंटिकल फंक्शन की बात करें अगर, तो इस आइडेंटिकल में किस तरीके से एनालाइज करेंगे। सबसे पहले तो देख लेते हैं कि दोनों नल हैं क्या। अगर दोनों के दोनों नल है तो हमें रिटर्न करना है ट्रू। तो रूट अगर हमारा नल है एंड हमारा सब रूट भी नल है, ये एक तो रूट्स और सब रूट्स के नल होने की यानी ट्रीज के नल होने की वैल्यू को चेक करेगा, प्लस ये लीफ की कंडीशन भी है। लीफ में क्या हो जाता है, लीफ में हमारी ये रूट नल हो जाएगी। तो लीफ जब भी आएगा, अगर मेन ट्री का लीफ आ गया तो हमारे छोटे ट्री का भी लीफ आना चाहिए, वो दोनों का लीफ साथ में आया तो उस केस में क्या करेंगे, रिटर्न कर देंगे ट्रू को। पर अगर एक का लीफ आ गया और दूसरे का लीफ नहीं आया तो उस केस में रिटर्न करना है फॉल्स, यानी ये तो मैच नहीं कर रहे स्ट्रक्चर्स। तो यहां पर देखेंगे रूट अगर नल हो गया या फिर हमारा सब रूट नल हो गया, और इस कंडीशन में आए हैं मतलब ऊपर वाली फॉल्स थी, मतलब दोनों तो नल नहीं है, दोनों में से एक ही नल है, उस केस में रिटर्न कर देंगे फॉल्स को। अब तीसरी कंडीशन चेक करेंगे कि नल भी नहीं है, नॉट नल वैल्यूज है, तो इस केस में लेफ्ट का भी आइडेंटिकल चेक करेंगे और राइट का भी आइडेंटिकल चेक करेंगे। तो यहां से रिटर्न कर देंगे इज आइडेंटिकल हमारा रूट डॉट लेफ्ट और sub root dot left and and is identical हमारा root dot right and sub root dot right. तो लेफ्ट सब ट्री दोनों मेन और छोटे वाले ट्री के दोनों के लेफ्ट सब ट्री भी आइडेंटिकल होनी चाहिए और दोनों के राइट सब ट्री भी आइडेंटिकल होनी चाहिए, इसीलिए यहाँ पर एंड एंड हमने लगाया है और ये दोनों आइडेंटिकल होंगे तभी हम रिटर्न करेंगे ट्रू। तो ये कंप्लीट हो गया हमारा इज आइडेंटिकल फंक्शन, ये कंप्लीट हो गया हमारा इज सब ट्री फंक्शन। अब यहाँ से डायरेक्टली रिटर्न करने से पहले हम पहले चेक कर लेंगे कि क्या हमारी रूट की जो वैल्यू है is that equal to our sub root node की वैल्यू।
अगर वैल्यूज इक्वल है, मतलब करंट रूट्स में, करंट नोड्स में वैल्यू इक्वल है, तभी लेफ्ट से तभी लेफ्ट सब ट्री और राइट सब ट्री का आइडेंटिकल होना चेक करना है। अगर ये इक्वल है उस केस में रिटर्न कर देंगे हमारी ये वाली चीज, नहीं तो हम क्या करने वाले हैं, नहीं तो डायरेक्टली फॉल्स रिटर्न कर देंगे। फॉल्स क्यों रिटर्न किया? अगर करंट नोड में ही वैल्यूज हमारी मैच नहीं कर रही तब तो मतलब ये जो सब ट्री है ये मेन ट्री का पार्ट है ही नहीं, उस केस में तो रिटर्न ही करना है फॉल्स। बट अगर मैच करती है तो is identical left sub tree के लिए चेक करेंगे और is identical right sub tree के लिए चेक करेंगे। तो ये हो गया हमारा इज आइडेंटिकल फंक्शन और ये हो गया है हमारा इज सब ट्री फंक्शन। इसको कर लेते हैं, सेव करने की जरूरत नहीं है, इसको रन करते हैं डायरेक्टली। रन करके इसको सबमिट करें तो टेस्ट केसेस हमारे पास हो चुके हैं और ये हमारा सही सॉल्यूशन। इस क्वेश्चन के अंदर हमने क्या किया, एक हमें ट्री गिवन था, उस ट्री के लिए चेक करना था कि क्या वो मेन ट्री का सब ट्री है या नहीं है। सवाल को करने का बहुत ही आसान तरीका हमने यूज किया है कि रूट्स के साथ रूट्स मैच कर लो, जहां भी मैच हो जाए वहां देख लो नीचे का स्ट्रक्चर आइडेंटिकल है क्या। अगर आइडेंटिकल है तो रिटर्न कर दो ट्रू, नहीं तो रिटर्न कर दो फॉल्स। अब इसके बाद एक स्पेशल होमवर्क प्रॉब्लम है जो हम सबके लिए है। होमवर्क प्रॉब्लम का नाम है sum of nodes at kth level. काफी आसान प्रॉब्लम है, इसका सॉल्यूशन बिल्कुल बहुत मिलता जुलता है Level Order Traversal से। इसके अंदर करना क्या है, हमें केथ लेवल के अंदर सम ऑफ नोड्स निकालना है, यानी हमें के की कोई वैल्यू गिवन होगी, मान लीजिए k is equal to two हमें दिया हुआ है। अब इसके अंदर हमें ट्री में अपने सेकंड लेवल पर जाकर टू प्लस थ्री सारे नोड्स का सम लेना है, तो वो आ जाएगा हमारे पास फाइव। अगर मान लीजिए k is equal to three के लिए निकालना है तो वो हो जाएगा फोर फाइव सिक्स का सम यानी फिफ्टीन। इसी तरीके से k की कोई भी वैल्यू गिवन हो सकती है और हमें उस लेवल पर सम निकालना है। इसको करने की अप्रोच क्या रहेगी कि हम एक क्यू तो ऑलरेडी बनाते थे Level Order Traversal के लिए, अब उस क्यू में जब भी हमारा जो लेवल होगा उसको ट्रैक कर लेंगे। लेवल की वैल्यू जैसे ही k के इक्वल हो जाए तब जो भी नोड्स बाहर निकलेंगी क्यू के अंदर से उनका हम सम लेना शुरू कर देंगे और उस सम को हम करा देंगे रिटर्न या फिर करवा देंगे प्रिंट। I hope कि ये क्वेश्चन हम खुद से अपने आप सॉल्व कर रहे होंगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में अगर परेशानी आती है तो नीचे आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स दिए हुए हैं उनके अंदर जवाब जरूर होगा, पर खुद से एक बार इसको सॉल्व जरूर करना है। और ट्रीज के और काफी सारे सवाल जो हैं इन बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर, बेसिक क्वेश्चंस के ऊपर, क्लासिकल क्वेश्चंस के ऊपर प्रैक्टिस जरूर करते रहना है। ट्री काफी इंपॉर्टेंट डेटा स्ट्रक्चर है, इसको बिल्कुल भी इग्नोर कर नहीं करना। इस क्लास के बाद जो हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे वो होगा बाइनरी सर्च ट्रीज का, जो अपने आप में और ज्यादा स्पेशल प्रॉपर्टीज वाले ट्रीज होते हैं। I hope कि आज की क्लास हमें अच्छी लगी हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.